मुकद्दर से कह दो अकेला नहीं हूं मैं, लाखों दुआएं हैं मेरे साथ। आईआईटी निकालकर मैं ये दिखाऊंगा कि मेरे माता पिता और मेरे अध्यापकों का कितना था मुझ पर विश्वास। तो आप लोगों को भी वो विश्वास बनाए रखना है और आईआईटी निकाल कर दिखाना है। और आप लोगों के उसी विश्वास को मेंटेन करने के लिए, आईआईटी की तरफ एक कदम और बढ़ाने के लिए मैं हर्ष त्यागी बाहुबली PhysicsWallah प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत करता हूं RAFTAAR Batch के अंदर thermodynamics के lecture नंबर थ्री में। और आज हम पढ़ेंगे क्या, देखिए, रिलेशनशिप बिटवीन Heat Capacity और Isothermal Process के बारे में सब कुछ। Isothermal Process के अंदर वर्क डन कैसे कैलकुलेट करते हैं, Isothermal Process के अंदर हीट कैसे कैलकुलेट करते हैं, एंथैल्पी कैसे कैलकुलेट करेंगे, इंटरनल एनर्जी कैसे कैलकुलेट करेंगे, वो सब कुछ आज हम पढ़ेंगे और सारे न्यूमेरिकल भी सॉल्व करेंगे। इसीलिए बिना किसी देरी के शुरुआत करने जा रहा हूं मैं आज एक बेहतरीन कॉन्सेप्ट से, जिस कॉन्सेप्ट में आप लोगों को बहुत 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 प्रॉब्लम होती है। और मैं आपको बताऊं, आप लोगों ने हो सकता है कि ये कॉन्सेप्ट पढ़ा भी ना हो, हो सकता है कि आप लोगों को इसके बारे में इतनी डिटेलिंग ना भी हो, लेकिन फिर भी पढ़ना है। कैसे, जरा देखिए। यहां पर मैं बात करूंगा degree of freedom and equipartition principle की। और जैसे मोनोएटॉमिक कोई गैस दे रखी है, डायएटॉमिक कोई गैस दे रखी है, ट्राईएटॉमिक लीनियर कोई गैस दे रखी है, ट्राईएटॉमिक कोई नॉन लीनियर गैस दे रखी है, और ट्रांस देखो क्या है ये सब, थ्री टू फोर कुछ है, फलाना ढिमकाना एंड सो ऑन। ये क्या होती है आपके पास, degree of freedom. अब मैं आपको बताऊंगा कि एक्चुअल में degree of freedom क्या होती है और कैसे उसको कैलकुलेट करते हैं। Please come to the point. देखिए, मान लीजिए दुनिया में कोई भी गैस है, कोई भी गैस, ये जो कोई गैस होती है ना, जब इन गैस के अंदर आपको पता है कि अलग-अलग टाइप की गैस हो सकती है, चाहे वो मोनोएटॉमिक हो सकती है, हो सकता है वो डायएटॉमिक हो सकती है, हो सकता है वो ट्राईएटॉमिक हो सकती है। तो किसी गैस का किसी भी तरीके से मोशन करके, किसी भी तरीके से मोशन करके अगर वो अपनी एनर्जी का लॉस कर पाए जिस भी डायरेक्शन में, जिस भी एक्सिस के अलोंग, वही उसकी degree of freedom होगी। उदाहरण के लिए मैं स्टार्ट करता हूं बेटा जी। मान लीजिएगा कि आपके पास एक मोनोएटॉमिक गैस है, आप लोगों को समझना है कि इसकी degree of freedom कितनी होगी। देखो बेटा, मैं आप लोगों को total degree of freedom calculate करने का एक फॉर्मूला बता रहा हूं, ठीक है भाई, जो सबके लिए एप्लीकेबल होगा। तो मैं यहां पर बताऊंगा total, total degree of freedom, total degree of freedom का फॉर्मूला होगा थ्री एन माइनस के आर। ये होता है बेटा जी लो टेम्परेचर पर, लो टेम्परेचर पर या फिर नॉर्मल टेम्परेचर पर। और एक होगा मेरे पास क्या, total Degree of freedom, total degree of freedom equals to three N, और ये होगा बेटा जी मेरे पास हाई टेम्परेचर पर। कब होगा जी ये बेटा? हाई टेम्परेचर पर। अब जरा देखिए यहां पर एन जो है ना, एन ये है नंबर ऑफ एटम। किसी भी गैस के अंदर कितने एटम है, जैसे हीलियम के अंदर एक ही एटम होता है, O2 के अंदर, ऑक्सीजन के अंदर दो होते हैं, उस तरीके से मैं बात कर रहा हूं। तो यहां पर एन क्या होगा बेटा जी? नंबर ऑफ एटम, समझिएगा नंबर ऑफ एटम। और आर क्या होगा बेटा जी? उन एटम के बीच रिलेशन। उन एटम के बीच रिलेशन का मतलब क्या होता है? बॉन्ड, कितने बॉन्ड हैं, कितने, वही चीज, ठीक है भाई, इसका मतलब होगा रिलेशन। तो यहां पर भी एन क्या हो जाएगा? नंबर ऑफ एटम। तो आप लोगों को एक बात समझनी है, किसी भी गैस के लिए अगर आपको टोटल degree of freedom निकालनी है तो उसके लिए भाई क्या हो जाएगा हमारे पास? Total degree of freedom low temperature पे आएंगी थ्री एन माइनस are से और हाई टेम्परेचर पे आएंगी थ्री एन से। ये बात आपको याद रखनी है। अब कहानी कुछ स्टार्ट करता हूं मैं ऐसे कि फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास कोई गैस मोनोएटॉमिक है, कोई गैस मोनोएटॉमिक है तो मुझे उसके अंदर कैलकुलेट करनी है degree of freedom, ठीक है भाई, कितनी degree of freedom होगी उसकी अलग अलग तरीके की। तो जरा देखिए बेटा, मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूंगा, अगर आप लोगों को याद होगा, ठीक है। एक तरफ मैं लिख रहा हूं क्या, for monoatomic gas, monoatomic gas. Monoatomic gas कौन कौन सी हो सकती है? हीलियम हो सकती है, नियॉन हो सकती है, राइट, और आप लोगों के पास आर्गन हो सकती है, क्रिप्टन हो सकती है, एटसेट्रा। ये सारी की सारी ऐसी गैस हैं जिनमें एक एक एटम होता है। क्लियर है बात? तो ये हमारे पास मोनोएटॉमिक गैस है। आप लोगों को एक बात ध्यान रखनी है मेरे बच्चों कि कोई भी गैस अपने किसी भी सिस्टम के अंदर कैसी कैसी मोशन कर सकती है, सोचकर देखिएगा मेरी बात, मेरी बातों पे आना है आप लोगों को, ठीक है। तो आप लोग जानते हैं कि सर कोई भी गैस जो हो वो दो तीन तरह से मोशन कर सकती है। एक तो होगी ट्रांसलेशनल मोशन, ट्रांसलेशनल मोशन। दूसरी कौन सी मोशन करेगी बेटा जी वो? रोटेशनल मोशन, रोटेशनल मोशन। और तीसरी कौन सी होगी बेटा जी बोलिए? आप कहोगे sir vibrational motion, vibrational motion वो करती है। अब जरा समझिएगा, अगर मेरे पास मोनोएटॉमिक गैस है और मुझे यह कैलकुलेट करना है कि वो कितनी degree of freedom रखती होगी, तो आप लोगों को एक बात समझनी होगी बेटा जी। सबसे पहले आप टोटल degree of freedom निकालोगे। जब मैं टोटल Total degree of freedom निकालूंगा तो उसका फॉर्मूला क्या होगा, थ्री एन माइनस के आर, और चाहे आप थ्री एन लगा लेना। देखो हीलियम, नियॉन, आर्गन, अगर आप इनको अलग-अलग सिलेंडर में लेते हो तो आप लोग जानते हो कि हीलियम किसी के साथ बॉन्ड तो बना के नहीं रखती, या हीलियम का कोई पार्टिकल दूसरे हीलियम पार्टिकल के साथ कोई सिंगल बॉन्ड नहीं बनाता, कोई डबल बॉन्ड नहीं बनाता, राइट। इसीलिए यहां पर रिलेशन कितना हो जाएगा, जीरो। रिलेशन क्या हो गया इन गैसेस के लिए, जीरो। ध्यान रखना है, आर क्या हो गया इनके लिए, जीरो। तो हमारे पास इसमें भी एक एटम, इसमें भी एक एटम, इसमें भी एक एटम, सबकी एटॉमिसिटी वन है। तो क्या मैं लिख दूंगा थ्री इंटू में वन। तो देखिए हमारे पास थ्री degree of freedom हो गई, total three degree of freedom है, ठीक है, ये बात ध्यान रखनी है। अब मैं आपको एक बात बताता हूं, जब कभी भी हम एनर्जी कैलकुलेट करते हैं ना, एनर्जी, एनर्जी जानते हो ना, इंटरनल एनर्जी, ये सारे के सारे जब मोशन करेगा और इनको मोशन कराने के लिए कुछ एनर्जी खर्च भी होती होगी यार भाई। ट्रांसलेशन मोशन करने के लिए ट्रांसलेशन एनर्जी खर्च होती होगी, रोटेशन मोशन कराने के लिए रोटेशन एनर्जी खर्च होती होगी, और वाइब्रेशन मोशन कराने के लिए वाइब्रेशन मोशन खर्च होती होगी, हाँ या ना? समझते हो यह बात आप? अब वो जो एनर्जी है उसका फॉर्मूला मैं आपको बताता हूं कैसे होता है। यह फॉर्मूला होगा one by two degree of freedom R T, ये बराबर होगा one by two degree of freedom R T और प्लस इसका होगा बेटा जी एफ आर टी, जहां पर आर क्या हो जाएगा हमारे पास, आर, आर हो जाएगा यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू होती थी 8.314 है ना, जूल पर केल्विन पर मोल। टी हमारे पास टेम्परेचर है, एफ हमारे पास क्या हो जाएगी, degree of freedom. और हमें यह फील करना है कि जो degree of freedom रहेगी वो किस प्रकार में रहेगी, कौन सी गैस के लिए रहेगी। अब जरा देखो बेटा, सबसे पहले मैं आप लोगों को मोनोएटॉमिक गैस के बारे में थोड़ी सी फील दिलाने वाला हूं कि किसी भी सिलेंडर के अंदर मोनोएटॉमिक गैस किस तरह से मोशन कर सकती है। प्लीज आप मुझे एक बात बताइए, अगर मेरे पास, अगर मेरे पास एक सिलेंडर है, उस सिलेंडर के अंदर आपको ये मानना है कि वो बहुत बड़ा स्पेस है, आपका मतलब एक तरह से स्पेस में चले गए तुम लोग, है ना, स्पेस में हो भाई, स्पेस में हो आप, तो आप लोग ये समझते होंगे कि जब हम स्पेस की बात करेंगे तो वहां पर तीन एक्सिस आपको अलग-अलग दिखेंगी, ठीक है भाई, तीन एक्सिस क्या दिखेंगी आपको, अलग-अलग दिखेंगी, तीन एक्सिस आपको अलग-अलग दिखेंगी जो एक दूसरे से 90 डिग्री पर होगी। एक को मैंने मान लिया क्या बेटा जी, एक को मैंने मान लिया एक्स एक्सिस, दूसरी को मैंने मान लिया वाई एक्सिस, और एक को मैंने क्या मान लिया जी बेटा, जेड एक्सिस। ऐसे आप मान सकते हैं, हाँ या ना? आप कहोगे सर बिल्कुल ऐसा माना जा सकता है। मेरा कहने का मतलब है अगर किसी भी गैस या सिलेंडर में मैं कोई गैस रखता हूं तो गैस के पार्टिकल मोशन तो करते ही है ना भाई, कोलिजन तो करते ही है ना भाई, एक जगह से दूसरी जगह पर तो जाते ही होंगे कि नहीं जाते होंगे? आप कह रहे हो सर जाते तो होंगे। सपोज करो कोई गैस का पार्टिकल क्या एक्स एक्सिस के अलोंग, क्या कोई गैस का पार्टिकल क्या कोई गैस का पार्टिकल एक्स एक्सिस के अलोंग ऐसे भी मोशन कर सकता है और ऐसे भी मोशन कर सकता है? हाँ या ना? आप कहोगे सर बिल्कुल कर सकता है। सेम टू सेम वही गैस का पार्टिकल वाई एक्सिस के अलोंग भी बेटा जी मोशन कर सकता है। आप कहोगे सर बिल्कुल कर सकता है, ऊपर भी कर सकता है और नीचे भी कर सकता है। और सेम टू सेम वही गैस का पार्टिकल क्या करेगा बेटा जी, आपके पास ऐसे भी मोशन कर सकता है और जेड एक्सिस के अलोंग ऐसे भी मोशन कर सकता है। अब मुझे एक बात बताइएगा भाई, यहां पर होता क्या है कि कोई भी पार्टिकल किसी भी एक्सिस के अलोंग सीधे चलते हुए, किसी भी एक्सिस के अलोंग सीधे चलते हुए या वापस आते हुए जिस भी एक्सिस का अनुसरण करता है, मतलब यूज करता है, और प्लस कंडीशन यह है कि उसकी पोजीशन चेंज होनी चाहिए। अगर उसकी पोजीशन चेंज भी हो रही है, ठीक है भाई, तो हम कहेंगे कि वो उसकी Degree of Freedom होगी। तो मुझे बताइए कि कोई एक पार्टिकल, कोई एक पार्टिकल कितने एक्सिस के अलोंग मोशन कर सकता है जब उसकी पोजीशन चेंज होंगी? तो आप कहोगे सर आप चाहे इसको इधर लेके जाओगे तो पोजीशन चेंज होती रहेगी, आप वापस लाओगे तो भी पोजीशन चेंज होती रहेगी, same to same Y axis के अलोंग भी इसकी पोजीशन चेंज होती रहेगी, ऊपर जाओगे या फिर नीचे जाओगे तब भी पोजीशन चेंज होगी, राइट। और यहां पर बेटा जी क्या हो जाएगा, जेड। तो यहां पर टोटल जो हमारे पास vibrate sorry degree of freedom बैठी वो तीन एक्सिस के हिसाब से तीन बैठेंगी बेटा। तो आप क्या कहोगे भाई कि यहां पर तो Degree of Freedom जो मोनोएटॉमिक गैस के लिए वो थ्री है और वो तीनों की तीनों ट्रांसलेशनल है। तो मैंने यहां पर ट्रांसलेशन मोशन करते हुए बताया कि भाई यहां पर ट्रांसलेशन मोशन है, ट्रांसलेशन मोशन है, तो मैंने यहां पर वन बाय टू इंटू में थ्री आर टी ऐसे रख दिया। अब आपको देखना है कि रोटेशनल मोशन करते हुए, रोटेशनल मोशन करते हुए उसकी Degree of Freedom क्या होगी। प्लीज आप लोगों को मैं फील दिलाने की कोशिश कर रहा हूं। आप लोगों ने जब बचपन में एक मूवी देखी होगी शॉलिन सॉकर, या कभी भी किसी फुटबॉलर का देखा होगा या किसी बास्केटबॉल प्लेयर को देखा होगा, वो क्या करता है कि अपनी बास्केटबॉल को, बॉल को या फुटबॉल को ऐसे हाथ पे ऐसे नचाते रहते हैं, ऐसे नचाते रहते हैं, राइट। आप समझिएगा, अगर मेरी फिंगर पे फुटबॉल है और वो फुटबॉल घूम रही है, घूम रही है, बहुत तेजी से घूम रही है, तो एक तरह से वो रोटेशनल मोशन तो कर रही है, रोटेशनल मोशन तो कर रही है, रोटेट तो हो रही है, लेकिन क्या उसकी पोजीशन में कोई चेंज आ रहा है? बोलो, वो जहां पर है अभी भी वहीं पर है कि नहीं है? बोलिए। आप कहोगे सर बिल्कुल सही बात है, एग्जाम्पल हमें कुछ कुछ समझ में आ रहा है, हमने बहुत सारे इंस्टाग्राम रील में ऐसा कभी देखा है, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या सीखा कि अगर मेरे पास कोई फुटबॉल है, मेरी उंगली पर रखे और मैं टू टू घुमा रहा हूं, तो भाई उसकी पोजीशन में कोई चेंज नहीं आया। यानी इसका मतलब पता क्या हुआ कि अगर मेरी फिंगर ऐसे है, इस एक्सिस के अलोंग है, ऐसे है, और मैं इस पर रखकर ऐसे घुमा रहा हूं, तो क्या उसकी पोजीशन में कोई चेंज आएगा? नहीं आएगा। मैं अगर अपनी फिंगर को यहां रख दूं, फुटबॉल को ऐसे रख दूं और वाई एक्सिस के अलोंग ऐसे घुमाने की कोशिश करूं, ठीक है भाई, कोई भी चीज पे होल्ड करके, तो क्या उसकी पोजीशन में कोई चेंज आएगा? बोलो। आपको सर नहीं आएगा। उदाहरण के लिए मैं एक बार फिर से आप लोगों को बता देता हूं। सपोज करिए ये मेरे पास सपोज करिएगा कि ये मेरे पास वाई एक्सिस में समझाने के लिए एक तरीका है कि भाई यहां पर ये दो जगह से फिक्स्ड है। बेटा अभी पूरा दिमाग लगा के समझने पे फोकस करना। और ये वो फुटबॉल है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है। यहां से मान लीजिए कि ये मैंने फिक्स कर दी और यहां पर भी ये मैंने फिक्स कर दी, मोनोएटॉमिक गैस है ये, ठीक है। अगर मैं इसको फिक्स करके ऐसे रोटेट करना चाहूं, इस पे ऐसे मारूं, ऐसे मारूं, ऐसे मारूं, तो ये घूमती तो रहेगी, लेकिन क्या इसकी पोजीशन में कोई चेंज आएगा? क्या ये ऊपर नीचे दाएं बाएं हिलेगी? आप कहोगे सर नहीं हिलेगी, ये अपनी पोजीशन पे रह के मूवमेंट करती रहेगी, मोशन करती रहेगी। तो जब इसकी पोजीशन चेंज ही नहीं होगी, हिलेगी नहीं, तो हम कहेंगे इसका कोई भी Degree of Freedom रोटेशनल में नहीं है। ना तो ऐसे है, ना ही हम ऐसे कर सकते भाई, ना ही हम ऐसे कर सकते कि मान लीजिए हमारे पास गैस है, ये हमारे पास गैस हो गई, तो मैंने इस एक्सिस के अलोंग बोला, देखो भाई इस एक्सिस के अलोंग है। अब आप समझिएगा, अगर यहां पर ये गैस है, इसको अगर मैं एक्स एक्सिस के अलोंग, ये हमारे पास एक्स एक्सिस होगी, अगर मैं इसके अलोंग ऐसे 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 घुमाऊं तो ये क्या काम करती रहेगी, घूमती रहेगी, घूमती रहेगी, घूमती रहेगी, लेकिन इसकी पोजीशन में कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है, पोजीशन में कोई चेंज नहीं आएगा। और सेम टू सेम क्या करेंगे भाई हम, सेम टू सेम अगर मैं सेम टू सेम अगर मैं ऐसे जेड एक्सिस के अलोंग भी इसको रख दूं, ऐसे जेड एक्सिस के अलोंग भी मैं इसको रख दूं और ऐसे घुमाने लगूं, ऐसे घुमाने लगूं, तब भी इसकी पोजीशन में कोई चेंज नहीं आएगा। आप फील करिए, मैं आपको thermodynamics को आपकी लाइफ से फील करवाने की कोशिश कर रहा हूं, मैं वो रटवा नहीं रहा हूं जो बुक में लिखा है। तो मैं कह रहा हूं कि अगर मैं उस गैस को मैं अपनी जगह पर रहते हुए ऐसे रोटेट करूंगा, चाहे एक्स एक्सिस के अलोंग घुमाऊं, चाहे वाई एक्सिस के अलोंग घुमाऊं, चाहे जेड एक्सिस के अलोंग घुमाऊं, तो क्या उसकी पोजीशन में कोई चेंज आएगा? आप कहोगे सर कभी भी पोजीशन में चेंज नहीं आ रहा। इसका मतलब है कि रोटेशन मोशन करते हुए या रोटेट करते हुए उसकी Degree of Freedom जीरो है। और यदि उसकी Degree of Freedom जीरो होगी तो आप एफ की जगह पर क्या रख दोगे, जीरो। एफ की जगह पर जीरो रखोगे तो पूरी वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा, ये पूरी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो के बराबर। हाँ या ना? आपको सब बिल्कुल। अब जरा देखिए, बात करेंगे हम वाइब्रेशनल की। वाइब्रेशन करने के लिए कम से कम दो एटम का होना बहुत जरूरी है, क्योंकि एक एटम को आप फिक्स रखोगे, दूसरे एटम को आप नीचे लटकाओगे, और जो ये बॉन्ड होगा ये एक स्प्रिंग की तरह बिहेव कर सकता है। ये मैंने पढ़ाया था आप लोगों को, आप समझकर देखिएगा। अगर कोई गैस, अगर कोई गैस में बॉन्ड ही नहीं है और वो मोनोएटॉमिक है, सपोज करिए है, है ना, तो इसमें वाइब्रेशन होगी। अगर आप इसको ऐसे भी करके देखोगे ना, तो देखो इसका नीचे जाना ऊपर आना, नीचे जाना ऊपर आना, वाइब्रेशन थोड़ा ही है, ये तो ट्रांसलेशन मोशन हुआ। ये तो भाई ट्रांसलेशन मोशन हुआ ना इस एक्सिस के अलोंग, जो मैंने दिखाया आपको।
कहां गया भाई? हाँ, ट्रांसलेशन मोशन हुआ, कहां गया? हाँ, ऊपर नीचे जाना तो ट्रांसलेशन मोशन होगा कि नहीं होगा? आप उसको ऐसे भी हिलाओगे तो वो बेटा जी वाइब्रेशन मोशन थोड़ा ही हुई, वो तो ट्रांसलेशन मोशन हुई। आप उसको ऐसे करके हिलाओगे तब भी वो क्या हो जाएगा, जेड एक्सिस के अलोंग। तो इसका मतलब क्या हो गया भाई? इसका मतलब ये हो गया कि भाई साहब यहां पर वाइब्रेशन के लिए Degree of Freedom भी नहीं है, क्योंकि उसके अंदर वाइब्रेशन मोशन ही नहीं होती। आप लोगों को मैंने एक बात बताई थी कि ये जो फॉर्मूला मैंने लिखवाया है ये इनकी एनर्जी का फॉर्मूला है, ठीक है। एनर्जी का फॉर्मूला कैसे है कि आर की यूनिट क्या होती है, जूल पर केल्विन पर मोल। आप केल्विन से मल्टीप्लाई करोगे तो केल्विन कैंसिल आउट हो जाएगा, जूल पर मोल बचेगी ये वैल्यू, और यही हमारे पास क्या हो जाएगी बेटा जी, यही हमारे पास क्या हो जाएगी आपके पास एनर्जी। और मैंने आपको यह भी बात सिखाई थी कि ट्रांसलेशन एनर्जी, रोटेशनल एनर्जी और वाइब्रेशन एनर्जी का जो समेशन होता है उसी को हम इंटरनल एनर्जी कहते हैं। तो हमारे पास जो U आया है वो किसके बराबर आया है, three by two R T के बराबर आ जाएगा, हाँ या ना? Three by two R T के बराबर आएगा कि नहीं? तो जरा देखिए, जब आपके पास U की value three by two R T आ जाएगी ना, तो आप कहोगे हमारे पास इस वाली इक्वेशन को आपको डिफरेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ठीक है, सॉरी टेम्परेचर। तो यहां पर हमारे पास क्या होगा, du by D T बराबर थ्री बाई टू आर, इतना आपको आ गया, क्योंकि टी का डिफरेंशिएशन करोगे तो वन आ जाएगा। अब जरा देखिए du by D T किसके बराबर था, कुछ याद है आप लोगों को? अरे गधो, कल ही मैंने आपको सिखाया था कि सीवी का फॉर्मूला होता था क्या, du by D T, या आप लोगों ने एक रिलेशन पढ़ा था जब मैंने आपको du बराबर cv dt पढ़ाया था ना कल लास्ट वाले लेक्चर में, वहीं से रिलेट करना कि du बराबर cv dt होता है। अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो du by D T किसके बराबर हो जाएगा, cv के बराबर। तो ये जो वैल्यू आई है आपके पास, ये वाली वैल्यू, ये वैल्यू किसी और की नहीं है, cv की वैल्यू आ गई है बेटा जी, cv की वैल्यू आ गई है मोनो एटॉमिक गैस के लिए। किसके लिए? मोनो एटॉमिक गैस के लिए ये वाली value three by two R T, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये बात समझ में आ गई। अब जरा देखो, आपको वैल्यू निकालनी है किसकी भाई, सीपी की भी निकालने का मन कर रहा होगा कि सर सीवी की वैल्यू तो निकाल ली, हमें सीवी की, सीपी की वैल्यू भी निकालो। तो कल मैंने क्लास में आपको एक रिलेशन करवाया था जिसका नाम था मेयर रिलेशन। मेयर रिलेशन आपको याद होगा, देखिए हीट कैपेसिटी में, so relation between Cp and Cv में कल मैंने आपको मेयर रिलेशन करवाया था, सीपी माइनस के सीवी इक्वल्स टू आर, और मैंने बोला था कि इसका डेरिवेशन आपके फिजिक्स में है मेयर रिलेशन, लेकिन मैं करवा रहा हूं आपको केमिस्ट्री के अंदर भी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वहां पर भी काम आएगा। तो क्योंकि मोनोएटॉमिक गैस के लिए, for monoatomic gas, monoatomic गैस के लिए, मोनोएटॉमिक गैस के लिए हमारे पास जो वैल्यू आई है वो क्या है? वो आई है हमारे पास मोनोएटॉमिक गैस के लिए सीवी की वैल्यू है हमारे पास थ्री बाई टू आर। अगर मुझे सीपी की वैल्यू निकालनी हो, सीपी की वैल्यू निकालनी हो तो हम ये रिलेशन से जानेंगे ही, तो हम कहेंगे from Mayer relation, Mayer relation, देखिए सीपी माइनस के Cv equals to R, Cp minus के सीवी की जगह पर रख देंगे थ्री बाई टू आर और इक्वल्स टू क्या हो जाएगा आर। ये वैल्यू जब इधर जाएगी तो सीपी की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा बोलिए, सीपी की वैल्यू कितनी आ जाएगी बोलो। आप कहोगे, आप बोलोगे कि सर ये हो जाएगा हमारे पास three by two R plus और इधर आर, तो आप जोड़ोगे तो फाइव बाई टू आर। आप लोगों को मैंने बताया था कि सीपी की वैल्यू हमेशा सीवी से ज्यादा होती है, सीपी की वैल्यू हमेशा सीवी से ज्यादा होती है। और देखो आई भी यहां पर थ्री बाई टू आर, यहां पर फाइव बाई टू आर, अपने आप में बड़ी वैल्यू है भाई। तो यह है मोनोएटॉमिक गैस के लिए सीपी और सीवी की वैल्यू जो आपने कैलकुलेट कर ली है। प्लस मैं आप लोगों को एक और बात बताना चाहता हूं जो मैं आगे पढ़ाना चाहता था लेकिन यहीं पर पढ़ाने में मजा आ जाएगा। इनका एक रेशियो होता है जिसको हम Poisson's Constant कहते हैं, ठीक है भाई। आपको मैं बताना चाहूंगा सूत्रों के हवाले से, बताना नहीं है किसी को, आप लोगों को अपने अंदर रखना है, ठीक है। एक और रिलेशन होता है सीपी एंड सीवी का, उसको हम बोलते हैं Poisson's Constant. बेटा देख लेना कभी ये जहर का Poisson's Constant, इसको डिनोट करते हैं हम गामा से, और गामा बराबर होता है सीपी और सीवी के बराबर, सीपी बाय सीवी के बराबर। क्योंकि सीपी की value five by two R I है और सीवी की value three by two R I है, तो आप लोग क्या करोगे भाई, आप लोग कहोगे कि सर आर से आर कैंसिल, टू से टू कैंसिल, हमारे पास आएगा फाइव बाई थ्री, और जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा वन पॉइंट सिक्स सिक्स, हमारे पास आएगा वन पॉइंट सिक्स सिक्स। मैं आप लोगों को बता दूं, डायरेक्ट पूछा जाता है कि मोनोएटॉमिक गैस के लिए गामा की वैल्यू क्या होगी, तो आप लिखोगे क्या वन पॉइंट सिक्स सिक्स। समझ में आई कि नहीं आई? अगर आपने सीवी की वैल्यू निकाल ली है तो आप सीपी की वैल्यू किससे निकालोगे, Mayer's Relation से, राइट। चलिए आप लोगों को मैंने मोनोएटॉमिक गैस के लिए, मोनोएटॉमिक गैस के लिए यह सब कुछ बता दिया है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी यहां तक। अब सपोज करिए कि अगर आपके पास डाई एटॉमिक गैस हो, उसके लिए आप कैसे करोगे, तो जरा देखिए, four diatomic, four diatomic gas, please समझिएगा डाई एटॉमिक गैस के लिए। डाई एटॉमिक गैस का मतलब क्या होगा, डाई एटॉमिक गैस का मतलब होगा O2, N2, chlorine, hydrogen, fluorine etcetera, यही तीनों होंगी, हाँ या ना? आपको सर बिल्कुल होंगी। आप लोग ये भी जानते होंगे, अगर मैं डायटोमिक गैस की बात करूं, ठीक है भाई, डायटोमिक गैस की बात, एक मिनट रुकना भाई, हाँ, अब जरा देखिए, तो इसमें अगर मुझे टोटल Degree of Freedom निकालनी हो लो टेम्परेचर पे और हाई टेम्परेचर पे, तो मुझे क्या करना पड़ेगा? Total degree of freedom, total degree of freedom equals to क्या हो जाएगी? थ्री एन माइनस के आर, वो भी कब? लो टेम्परेचर पर, लो टेम्परेचर पे। तो हमारे पास हम लोग जानते हैं कि थ्री एन का मतलब होगा एटम इनटू में टू और माइनस आर, आर का मतलब क्या होगा बेटा जी कि इन दो एटम के बीच में कितने बॉन्ड हैं, मतलब कितने रिलेशन हैं। देखो सिंगल बॉन्ड को भी एक रिलेशन मानते हैं, डबल बॉन्ड को भी एक रिलेशन मानते हैं और ट्रिपल बॉन्ड को भी एक रिलेशन मानते हैं। तो वहां पर आप कंफ्यूज ना होइए। आप मुझे बताइए दो ऑक्सीजन के बीच में बॉन्ड है या नहीं? आप कहोगे है, चाहे वो डबल हो सिंगल से मतलब नहीं है। क्या नाइट्रोजन के बीच में बॉन्ड है? आप कहोगे सर है। क्या क्लोरीन के बीच में बॉन्ड है? आप कहोगे सर है। अगर हाइड्रोजन के बीच में बॉन्ड है, आप कहोगे है। इसका मतलब क्या होगा कि इसके इनके बीच में एक रिलेशन है, तो टोटल Degree of Freedom कितनी हो जाएगी? Five. Total degree of freedom कितनी हो जाएगी? फाइव। कब? लो टेम्परेचर पे। समझना मेरी बात। और यदि मैं कहता हूं एट हाई टेम्परेचर, तो हाई टेम्परेचर पे क्या होगी मैं आके बताऊंगा। देखिए हम लोग जानते हैं कि ये गैस तीन टाइप की मोशन कर सकती है। कौन कौन सी? ट्रांसलेशनल, ठीक है, उसके बाद रोटेशनल एंड वाइब्रेशनल। अब आपको एक बात समझनी है, मान लीजिएगा कि ये वो गैस है जहां पर एक एटम ये और एक एटम ये है और बीच में उनका बीच का रिलेशन यानी बॉन्ड है। जो ये गैस अगर किसी सिलेंडर में होगी तो क्या बेटा जी ये वाई एक्सिस के अलोंग मोशन कर सकती है ऊपर और नीचे? आपको सर बिल्कुल कर सकती है। क्या बेटा जी ये ऐसे आपकी तरफ और मेरी तरफ आगे या पीछे कर सकती है? क्या बोलिए? आपको सर ऐसे भी कर सकती है, जेड एक्सिस के अलोंग भी कर सकती है। और क्या ये ऐसे और ऐसे भी कर सकती है क्या? आपको सर ये वाई एक्सिस के अलोंग भी मोशन कर सकती है। और जब ये वाई एक्सिस के अलोंग, जेड एक्सिस के अलोंग और एक्स एक्सिस के अलोंग मोशन करेगी तो इसकी पोजीशन में भी चेंज आता रहेगा। तो मुझे बताइए ट्रांसलेशनल मोशन करते हुए इसकी Degree of Freedom कितनी हो जाएगी? थ्री, हाँ या ना? ट्रांसलेशन मोशन करते हुए इसकी Degree of Freedom कितनी हो जाएगी? थ्री। तो आप क्या लिखोगे यहां पर? हम लोग जानते हैं one by two F R T इसका फॉर्मूला होता है, one by two F R T इसका फॉर्मूला होता है और एफ आर टी इसका फॉर्मूला होता है। यदि मैं ये कहूं कि भाई वन बाय टू इंटू में थ्री आर टी, ये हो जाएगा।
अब बात करेंगे रोटेशनल की, कि रोटेशनल मोशन करते हुए इसकी Degree of Freedom क्या होगी। प्लीज समझिएगा, अगर मैं इसको ऐसे घुमाऊं, प्लीज समझना, अगर मैं इसको ऐसे घुमाऊं, ये एक्सिस हमारे पास क्या हो जाएगी एक्स, ऊपर वाली क्या हो गई वाई। तो अगर मैं इसको वाई एक्सिस के अलोंग ऐसे घुमाऊं तो आप देखो ये ऐसे घूमता रहेगा, घूमता रहेगा, घूमता रहेगा, और आप देखोगे इस एटम की पोजीशन चेंज होती जा रही है, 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 चेंज होती जा रही है। इसका मतलब एक तो ये हो गई। अगर मैं इसको ऐसे ही रखूं एक्स एक्सिस के अलोंग ही, लेकिन यहां पर सामने वाली क्या होगी एक्सिस जेड, और मैं इसको ऐसे घुमाऊं जेड एक्सिस के अलोंग, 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 तो देखो इसकी पोजीशन चेंज हो रही है। समझना आप भी। अगर मैंने इस वाले बॉन्ड को ऐसे रखा, इधर दो एटम है, अगर मैं इसको ऊपर को घुमा रहा हूं तो इसकी पोजीशन चेंज हो रही है वाई एक्सिस के अलोंग, जेड एक्सिस के अलोंग घुमा रहा हूं तो भी पोजीशन चेंज हो रही है, देखो है ना, ऐसे चेंज हो रही है। लेकिन अगर ये मान के चलो कि ये एक्स एक्सिस पे रखा हुआ है और ये जिस एक्सिस पर रखा है उसी के अलोंग अगर आपको घुमाना पड़े, ऐसे ऐसे घुमाना पड़े, ठीक है भाई, एक्स एक्सिस के अलोंग ही घुमाना पड़े, तो क्या इसकी पोजीशन में कोई चेंज आया? बोलो कोई चेंज आया क्या? आप कहोगे सर अब इसमें कोई चेंज नहीं आया है। यानी तीन अलग अलग एक्सिस को अलोंग हमें घुमाने पर दो बार तो हमें चेंज दिखा, ऐसे भी दिखा, ऐसे भी दिखा, लेकिन जब हम इसको इसी के अलोंग घुमाएंगे तो चेंज नहीं दिखा। और जब इसको हम चेंज नहीं दिख रहा होगा तो यहां पर इस बार टोटल Degree of Freedom तीन नहीं होने वाली, क्योंकि तीनों एक्सिस के अलोंग नहीं पोजीशन चेंज हो रही है, सिर्फ दो एक्सिस के अलोंग पोजीशन चेंज हो रही है। तो आप यहां पर क्या मानोगे कि सर इसकी Degree of Freedom हो जाएगी टू, तो यहां पर वन बाय टू इंटू में टू आर टी आएगा। देखो बेटा लो टेम्परेचर पे मैंने क्या बोला था आप लोगों को कि टोटल Degree of Freedom five है, है ना। तो जब थ्री यहां पर आ गई, टू यहां पर आ गई, अब तो बची नहीं होगी, तो आप यहां पर मान लेंगे जीरो कि कोई Degree of Freedom नहीं है, और Degree of Freedom अगर जीरो हो जाएगी तो ये वैल्यू आपको नहीं जोड़नी है। क्लियर हो गई बात? अब जरा देखो, मैं अगर मुझे पता है कि इन सारी एनर्जी का समेशन किसके बराबर होता है, इंटरनल एनर्जी के बराबर, और यदि मैं इंटरनल एनर्जी निकालूं बेटा तो मेरे पास कितना आएगा, आप इसमें एलसीएम ले लेना तो आपके पास आएगा five by two R T. कितना आया? Five by two R T. और हम लोग ये जानते हैं कि भाई साहब हमें इसको डिफरेंशिएट करना होता था इस इक्वेशन को विद रिस्पेक्ट टू टी, तो हमारे पास क्या आएगा, du by D T बराबर आएगा क्या, फाइव बाय टू आर के बराबर। और आपको मैंने बताया था du by D T किसी और चीज को नहीं Cv को कहते हैं, du by D T किसी और चीज को नहीं Cv को कहते हैं। प्लीज आप लोग समझिएगा मेरी बात, मेरी भावनाओं को समझें, ठीक है, अपनी अपनी भावनाओं को थोड़ी देर के लिए भूल जाएं। क्या आप लोगों को Cv की वैल्यू समझ में आई, कैसे निकाली हमने, है ना? क्योंकि Cv का रिलेशन क्या था, फिर से याद दिलवा देता हूं, Cv बराबर होता है du by D T, या आप लोगों ने पढ़ा होगा du बराबर, कल मैंने पढ़ाया था du dt, ठीक है। जब heat capacity at constant volume पढ़ा रहा था ना मैं, उस रिलेशन में आया था du बराबर Cv dt। तो Cv किसके बराबर हो जाएगा भाई, आइए du by D T, इसीलिए मैंने du by D T को Cv लिख दिया।
आप समझिएगा, जब हमें du by D T पता लग गई है लो टेम्परेचर पे डाई एटॉमिक गैस के लिए, तो वापस हम कहां चलेंगे भाई? वापस हम आ गए हैं अपने इस रिलेशन में। ठीक है, मैंने आपको मोनो एटॉमिक गैस के लिए सीपी की वैल्यू निकालवानी है और फिर मुझे गामा की वैल्यू निकालनी है। तो यहां पर मैं लिखूंगा बेटा जी फोर डाई एटॉमिक गैस। फिर से एग्जांपल दे रहा हूं भाई मैं, क्या था वो भी कब? At low temperature, at low temperature या नॉर्मल टेम्परेचर जो आपको न्यूमेरिकल में दे रखा होगा। ठीक है, तो आप समझिएगा कौन कौन सी गैस होंगी वो, H2, N2, O2, F2, Cl2 etcetera, ऐसी गैस के बारे में बात करूंगा मैं। मुझे पता है कि अभी कैलकुलेट करवाया सर आपने थोड़ी देर पहले, we know that, we know that Cv की वैल्यू आई थी फाइव बाय टू आर, और भाई according to Mayer relation, according to Mayer relation अगर मुझे सीपी की वैल्यू निकालनी हो तो क्या करना होगा? आप कहोगे सर आप कुछ मत करो, आप मेयर रिलेशन लिख दो सीपी माइनस के सीवी इक्वल्स टू आर, और सीपी सीवी की जगह पर रख दो फाइव बाई टू आर और बराबर हो जाएगा आर। तो सीपी की वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा? सीपी की वैल्यू हो जाएगी आपके पास five by two R plus के आर, यानी हो जाएगा सेवन बाई टू आर। और जब आप सीपी और सीवी की दोनों वैल्यू निकाल लोगे तब आप निकाल देते Poisson's Constant. Poisson's Constant भी मैंने आपको बताया था कैसे निकालना है। चुपचाप यहां पर लिख देना कि Poisson's Constant का मतलब होता है, Poisson's Constant का मतलब होता है गामा, और गामा बराबर होता है CP by CV. Value put करोगे तो ये आ जाएगी seven by two R. CV की वैल्यू कितनी होगी? फाइव बाय टू आर। आप देखोगे आर से आर कैंसिल, टू से two cancel, seven by five. जब इसको आप सॉल्व करोगे तो क्या आंसर आएगा बोलो यार? आप कहोगे सर इसका आंसर आएगा वन पॉइंट फोर, वन पॉइंट फोर, ऐसे इसका आंसर आ जाएगा। तो देखिए बेटा, ये मैंने डायएटॉमिक का कब किया? लो टेम्परेचर पे। अब मैं वापस चलता हूं, अब मैं वापस चलता हूं फिर से यहीं पर डायएटॉमिक का हाई टेम्परेचर पे। ठीक है भाई, डायएटॉमिक का हाई टेम्परेचर पे। तो जरा देखिए, यहीं से मैं स्टार्ट कर देता हूं। एट हाई टेम्परेचर आप लोग समझ जाना कि यहां पर जो टोटल Degree of Freedom था, Total degree of freedom था, अब उसका फॉर्मूला थ्री एन होगा, ना कि थ्री एन माइनस के आर. और थ्री एन का मतलब क्या होगा, थ्री इंटू में टू इक्वल्स टू सिक्स। आप लोग ये बात तो जानते ही हैं कि जो डाई एटॉमिक गैस होती है वो ट्रांसलेशन मोशन भी कर सकती है, और ट्रांसलेशन मोशन करते हुए उसका Degree of Freedom कितना हो जाएगा बेटा जी, फाइव, सॉरी थ्री। तो यहां पर आएगा वन बाय टू इंटू में थ्री आर टी, राइट। और रोटेशन करते हुए जो टू था वो टू ही रहेगा, तो आप लिखोगे वन बाय टू इंटू में टू आर टी, लेकिन सिक्स बोला मैंने, टोटल सिक्स थे, थ्री और टू यहां पर यूज हो गए, जो बचा हुआ एक होगा वो वाइब्रेशन में चला जाएगा, और जब वो वाइब्रेशन में जाएगा तो यहां पर वन इंटू में आर टी आप लिखोगे, ठीक है। अब आपने क्या काम करना है, इन सारी एनर्जी को जोड़ लेना है और यू के बराबर लिख देना है। तो आप क्या लिखोगे भाई, इधर जरा देखो, यू बराबर हो जाएगा, इसमें से जब आप एलसीएम लोगे टू तो आपके पास आएगा थ्री टू फाइव और टू सेवन, तो सेवन आर टी आएगा बेटा जी, ये सेवन आर टी जब आप एलसीएम लोगे। और आप लोग ये भी जानते हो, इसके बाद हम डिफरेंशिएट करते थे विद रिस्पेक्ट टू टी, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, इससे आगे लिख रहा हूं बेटा जी मैं ऑन डिफरेंशिएशन कि du by D T जो है वो बराबर आएगा हमारे पास seven by two R, seven by two R. और हम लोग ये जानते हैं कि du by D T बराबर होता है Cv के बराबर। तो हाई टेम्परेचर पे जो Cv की वैल्यू आई है वो सेवन बाई टू आर आई है, ठीक है। अब जरा देखो, जब आपने हाई टेम्परेचर पे Cv की वैल्यू निकाल ली है तो क्या आपका मन कर रहा होगा कि क्यों ना सर डायटोमिक गैस के लिए लो हाई टेम्परेचर पे हम Cp की वैल्यू भी निकालें और गामा की वैल्यू भी निकालें। तो जरा देखिए भाई, यहां पर मैं आपको बताता हूं, for diatomic gas at high temperature, at high temperature please, हम लोग ये बात जानते हैं एट हाई टेम्परेचर अगर होगा तो प्लीज सीवी की वैल्यू हमने जानी है कि सेवन बाय टू आर के बराबर है, और according to Mayer relation, according to Mayer relation, ये सब डेरिवेशन बेटा जी आपके फिजिक्स में भी हैं, ठीक है। सीपी माइनस के सीवी इक्वल्स टू आर आएगा, सीपी माइनस के सीवी इक्वल्स टू आर आएगा, और यहां पर आप सीपी की जब वैल्यू निकालोगे तो वो बराबर आएगी सीवी प्लस के आर। सीवी की वैल्यू पुट करोगे तो कितना आएगा भाई, वो आएगा हमारे पास seven by two R plus के आर, जो बराबर हो जाएगा नाइन बाई टू आर। यदि आपको यहां पर Poisson's Constant निकालना हो, आपने सीपी की वैल्यू निकाल ली है, अगर आपको Poisson's Constant निकालना हो तो क्या करना पड़ेगा भाई, Poisson's constant, वो भी हाई टेम्परेचर पे डायटोमिक गैस के लिए, तो गामा बराबर हो जाएगा सीपी माइनस के सीवी, यानी nine by two R divide by seven by two R, R से आर कैंसिल, टू से टू कैंसिल, तो आएगा nine by seven. Nine by seven value अगर होगी तो किसके बराबर हो जाएगी बेटा? आप कहोगे सर ये वैल्यू हो जाएगी वन, ठीक है, पॉइंट टू एंड पॉइंट, फिर उसके बाद सिक्स जीरो का मतलब हो जाएगा एट्टी है, तो ऐसे वन पॉइंट टू एट के बराबर आएगी बेटा अगर आप इसको सॉल्व करते हो तो। देखो यहां पर मैंने कुछ नहीं छुपाया है, मैंने हो सकता है कि इस कॉन्सेप्ट में आपको जब आप फिजिक्स में पढ़ते हो, हो सकता है आपको केमिस्ट्री में कभी ना पढ़ा हो, इसमें प्रॉब्लम आती हो, पर जो बच्चा जैसे जैसे मैं बता रहा हूं वैसे वैसे नोट्स बना रहा है, वैसे वैसे सीपी और सीवी और गामा की वैल्यू निकाल रहा है, तो समझ जाना है इसकी प्रॉब्लम अब खत्म होती जा रही है। ठीक है जी, चलिए अब आप लोगों ने यह बात खत्म करने के बाद मैं वापस आता हूं अब तीसरी टाइप की गैस के पास, और जिसका नाम होगा ट्राईएटॉमिक गैस। ट्राईएटॉमिक गैस दो प्रकार की होती हैं। जैसे आपने देखा होगा कार्बन डाइऑक्साइड लीनियर होती है ना, कार्बन डाइऑक्साइड लीनियर। तो मैं यहां पर कहूंगा भाई for triatomic gas, triatomic gas वो भी कौन सी? लीनियर, वो भी कौन सी? लीनियर। तो जरा देखिए बेटा, मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूंगा। अगर मैं CO2 की बात करता हूं, इसका स्ट्रक्चर कैसा होगा? O double bond C double bond O। आप लोग जानते हो कि कार्बन की हाइब्रिडेशन यहां पर क्या है? sp, और जिसकी हाइब्रिडेशन sp होती है वो लीनियर होता है ना, तो उस वाले लीनियर की बात कर रहा हूं मैं। जब आप यहां पर टोटल Degree of Freedom निकालोगे, टोटल Degree of Freedom, तो आपके पास पहले निकालना पड़ेगा हमें at low temperature, at low temperature. तो हमारे पास टोटल Degree of Freedom का जो फॉर्मूला होता है वो होता है थ्री एन माइनस आर के बराबर। आप लोग जानते हो कि यहां पर थ्री, ठीक है, आपके पास नंबर ऑफ एटम थ्री है, तो एन की जगह पर थ्री, रिलेशन कितने हैं एटम के बीच में? एक डबल बॉन्ड, ये एक डबल बॉन्ड, यानी दो रिलेशन है। तो आप लिख दोगे यहां पर टू इक्वल्स टू हमारे पास कितना आएगा, थ्री थ्री जा नाइन माइनस टू यानी सेवन आ जाएगा। हम लोग जानते हैं कि ये जो गैस होगी आपके पास, लीनियर जो गैस होती है, ये तीन तरह की मोशन करती हैं, ट्रांसलेशनल, उसके बाद रोटेशनल, और तीसरी क्या होगी बेटा जी, वाइब्रेशनल।
आप लोग ये बात तो जानते होंगे कि गैस चाहे मोनोएटॉमिक है, डाई एटॉमिक हो, ट्राई एटॉमिक हो, वो तीनों एक्सिस के अलोंग मोशन तो कर ही सकती है ना, और अपनी पोजीशन चेंज कर ही सकती है। तो उसकी जो Degree of Freedom होगी ट्रांसलेशन के अकॉर्डिंग, जो कि फॉर्मूला होता है one by two F R T, इसका फॉर्मूला होगा one by two F R T और इसका फॉर्मूला होगा एफ आर टी। तो टोटल हमारे पास कितनी है जी, सेवन, यानी यहां पर हो जाएगी वन बाई टू, ये तो थ्री आर टी ही रहेगी क्योंकि ट्रांसलेशन मोशन वो तीनों एक्सिस के अलोंग कर रहा है और मोशन करते हुए, मोशन करते हुए उसकी पोजीशन भी चेंज हो रही है, राइट। आगे देखिए, अब यहां पर मैं बात करता हूं इसकी रोटेशनल मोशन की बात करता हूं। लीनियर जब कोई गैस होती है, मैंने आपको बताया था कि अगर एक ही लाइन में है, चाहे आप दो एटम लो दस एटम लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, आप उसको ऐसे घुमा सकते हो तो पोजीशन चेंज होगी, ऐसे घुमा सकते हो तो पोजीशन चेंज होगी, लेकिन अगर उसको ऐसे घुमाना पड़े तो पोजीशन चेंज नहीं होगी। तो कहने का मतलब है तीन एक्सिस में से एक एक्सिस ऐसा होगा जहां पर वो अपनी पोजीशन चेंज नहीं करेगी और ओवरऑल उसकी जो Degree of Freedom रहेगी अकॉर्डिंग टू रोटेशनल मोशन वो टू रहेगी। तो यहां पर आएगी वन बाय टू इंटू में टू आर टी। अब जरा देखो, टोटल हमारे पास सेवन थी, थ्री यहां पर यूज हुई, टू यहां पर यूज हुई, बची कितनी, टू। तो वो टू हम लिख देंगे यहां पर। तो एफ की जगह पर जब टू रखोगे तो टू आर टी हो जाएगा बेटा, ठीक है। फिर मैंने आपको बोला हुआ है कि यहां पर लो टेम्परेचर पे आप इन सारी एनर्जी को अगर आप जोड़ लें तो ये वैल्यू you के बराबर होता है, इंटरनल एनर्जी के बराबर, क्योंकि इंटरनल एनर्जी की डेफिनेशन क्या थी, the summation of all energies present in a system is known as internal energy, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे भाई, इधर देखो, हम लोग क्या करेंगे, इन सबको जोड़ लेंगे और यू के बराबर रख देंगे। तो यू हमारे पास कितनी आ जाएगी, एलसीएम अगर हम टू लेते हैं तो यहां पर आएगा थ्री टू फाइव, फाइव और फोर नाइन, नाइन आर टी आएगा बेटा जी, राइट, नाइन आर टी। भाई साहब गजब। अब अगर मैं यहां पर, अगर मैं यहां पर इसको डिफरेंशिएट करता हूं विद रिस्पेक्ट टू टी, तो du by D T किसके बराबर आएगा, नाइन बाय टू आर के बराबर। ये बात आप जान गए। और du by D T किसके बराबर होता है, हर बार बोला है मैंने, किसके बराबर होगा, आप कहोगे सीवी के बराबर, ठीक है भाई। अगर आपको सीवी की वैल्यू ट्राई एटॉमिक गैस के लिए, ट्राई एटॉमिक गैस के लिए निकालनी आ गई, वो भी लीनियर वाली के लिए, तो आपको सीपी की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। अब यहां तक मैंने करा दिया था, आगे देखिए भाई, ठीक है। फोर ट्राई एटॉमिक गैस एट, वो भी कौन सी, ट्राई एटॉमिक लीनियर गैस, वो भी कब? एट लो टेम्परेचर। एग्जाम्पल के लिए मैंने आपको बताया था CO2, जिसका स्ट्रक्चर भी मैंने बना के दिखाया था, O double bond C double bond O। Proof भी किया था कि कार्बन की हाइब्रिड sp है तो स्ट्रक्चर लीनियर होगा, ठीक है। अब जरा देखिए, जब हम जानते हैं कि भाई सीवी की वैल्यू अभी मैंने कैलकुलेट करी है नाइन बाई टू आर, और मुझे अगर सीपी की वैल्यू निकालनी हो तो कौन सा रिलेशन है जो सीपी की वैल्यू निकलवाएगा? वो होता है मेयर रिलेशन। तो मैं क्या कहूँगा भाई, according to Mayer's relation, according to Mayer's relation Cp minus के सीवी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा? आर, और सीपी किसके बराबर होगा? सीवी प्लस आर। आप ये वैल्यू यहां पर पुट कर दोगे तो nine by two R plus के आर बराबर किसके आएगा? बोलो, नाइन बाई टू किसके बराबर हो जाएगा? आप कहोगे सर ये बराबर हो जाएगा हमारे पास इलेवन आर बाई टू के बराबर, इलेवन आर बाई टू के बराबर। एक बार देखने दो भाई मुझे, इधर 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 कहां गया वो? हाँ, इसका एलसीएम थ्री टू फाइव और टू टू जा फोर, हाँ फोर नाइन हो जाएगा, नाइन, ठीक ठीक है भाई। तो ये हो जाएगा इलेवन बाय आर. ये आपको समझ में आ गया होगा आई होप, राइट? ये आपको क्लियर हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब जरा देखिए, जब मुझे सीवी की वैल्यू निकल गई है तो मैं क्या निकालूंगा आगे? Poisson's Constant. और Poisson's Constant क्या होता है बेटा? देखिए Poisson's Constant क्या होगा, आप लोग जानते हैं कि Poisson's Constant गामा बराबर होता है सीपी माइनस के सीवी, और सीपी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? इलेवन बाई टू आर, और सीवी की वैल्यू कितनी थी? Nine by two R. R से आर कैंसिल, टू से टू कैंसिल, इलेवन बाई टू। इसको आप सॉल्व कर लेंगे, वैल्यू कितनी आएगी? वन पॉइंट टू और two, one point two two, sorry, हाँ क्लियर है जी, ये आपके पास आती रहेगी वन पॉइंट टू टू जो है वैल्यू आती रहेगी इसकी। आगे बढ़ता हूं, आगे बढ़ता हूं, वापस चलता हूं फिर से आप लोगों को सिखाने के लिए भाई, ठीक है। तो ये मैंने आपको कौन कौन सी गैस के लिए सिखा दिया भाई, वापस ट्राई एटॉमिक गैस लीनियर के लिए सीवी की वैल्यू निकालनी सिखा दी, सीपी की वैल्यू निकालनी सिखा दी, Poisson's Constant गामा की वैल्यू निकालनी सिखा दी, कैसे निकालते हैं, क्या करते हैं, सब आपको बता दिया। अब जरा देखिए, अब जरा देखिए बेटा, यहां से मैं आप लोगों को अब बात करूंगा ट्राई एटॉमिक गैस के लिए। For triatomic non linear, non linear gas, ठीक है, अच्छा भाई एक और चीज समझना, एक और बात बोलूँगा बेटा मैं, जैसे हमने ये वाली ली थी ना अभी, हाँ ये जो हमने करी है लो टेम्परेचर पे करी है, इसको हाई टेम्परेचर पे तुम करना। हाई टेम्परेचर पे क्या करोगे बोलो? हाई टेम्परेचर पे total degree of freedom, sorry एक बार फिर से स्टार्ट करते हैं। अगर मैं तो हाई टेम्परेचर पे कहता हूं इसको हाई टेम्परेचर, तो मैं क्या कहूंगा भाई, एट हाई टेम्परेचर, तो जब आप हाई टेम्परेचर की बात करोगे तो टोटल Degree of Freedom कितनी हो जाएगी? टोटल Degree of Freedom तो वो हो जाएगा थ्री एन का फॉर्मूला, और थ्री इंटू में कितना हो जाएगा थ्री। तो जरा देखो आप लोगों को मैं बता दूँ, ट्रांसलेशनल Degree of Freedom थ्री रहेंगी, रोटेशनल आपके पास सेम रहेगी, चेंज नहीं होगी हाई टेम्परेचर से, वाइब्रेशन चेंज होते हैं क्योंकि हाई टेम्परेचर जाने पर वाइब्रेशन बढ़ते रहते हैं। तो आप लोग क्या करोगे जरा देखो, यहां पर तो हमारे पास वही रहेगा three by two R T, यहां पर हमारे पास two by two R T, और टोटल हमारे पास हो जाएँगे नाइन, फाइव हमारे पास यहां पर है, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा फोर आर टी। जब आप इसको जोड़ोगे ना, इंटरनल एनर्जी को सबको जोड़ोगे, यू को आप जोड़ोगे ओवरऑल, तो आपके पास क्या हो जाएगा कि यू की जो वैल्यू आएगी एलसीएम लेने के बाद वो एट और five thirteen, thirteen by two R T हो जाएगा भाई, ठीक है, thirteen by two R T हो जाएगा। आप इसको डिफ्रेंशिएट करोगे, है ना, यहां से आप क्या करोगे कि भाई D U by D T जब निकालोगे ना आप यहां पर, सॉरी अगले आगे कर देता हूं, जब आप यहां पर D U by D T निकालोगे वो आएगा थर्टीन बाई टू, ठीक है, थर्टीन बाई टू आर के बराबर, और इसको हम सीवी कहेंगे। सीवी की वैल्यू हाई टेम्परेचर पे आएगी ये ट्राई एटॉमिक लीनियर गैस के लिए। लेकिन आप लोग ये बात समझते होंगे मेरे बच्चों, आप लोग ये बात समझते होंगे कि अगर मैं यहां पर लिखता हूं, अगर मैं यहां पर लिखता हूं फोर, देखिए अलग से बॉक्स बना के लिखा है, फोर ट्राई एटॉमिक गैस या भी कैसी लीनियर और एट हाई टेम्परेचर, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि सीवी की वैल्यू आएगी thirteen by two R, CP की वैल्यू जब आप ये रिलेशन यूज करोगे तो सीपी की वैल्यू आएगी फिफ्टीन बाई टू आर, और गामा की वैल्यू आएगी कितनी फिफ्टीन बाई थर्टीन। सॉल्व कर लेना फिफ्टीन बाई थर्टीन। इस तरीके से आपको ट्राइएटॉमिक गैस के लिए बात करनी है जब हाई टेम्परेचर होगा।
आप ये मत समझना कि इस कॉन्सेप्ट में कहीं पर भी बहुत टफनेस है। बस अगर आपने एक बार दिमाग में बैठा लिया कि हाई टेम्परेचर पे टोटल Degree of Freedom का फॉर्मूला थ्री एन होता है, लो टेम्परेचर पे थ्री एन माइनस आर होगा, तो बहुत आसानी से आपको ये अपने आप कैलकुलेट होने लगेंगी। ठीक है, चलिए अब मैं आगे बढ़ता हूं एक मिनट के लिए भाई, वापस वापस वापस। हाँ, अब हम बात करते हैं इसकी for tri atomic non linear gas के लिए। देखिए ट्राई एटॉमिक जब नॉन लीनियर गैस लोगे आप लोग तो आपको एक बात ध्यान रखनी है कि एग्जाम्पल के लिए एच टू ओ की बात कर रहा हूं मैं, H O H H two O, या सल्फर डाइऑक्साइड का स्ट्रक्चर भी आपने पढ़ा होगा, S double bond O double bond O, ठीक है। वाटर भी गैस की फॉर्म में या वेपर की फॉर्म में हो सकता है। अब जरा देखो, सबसे पहले आपका काम होगा लो टेम्परेचर पे total Degree of Freedom calculate करने का। तो आप यहां पर लिख दोगे लो टेम्परेचर। फिर जब आप total Degree of Freedom calculate करोगे लो टेम्परेचर पे, तो मैंने आपको सिखाया क्या कि टोटल Degree of Freedom का जो फॉर्मूला है वो थ्री एन माइनस के आर के बराबर है। यानी थ्री इंटू में एटम कितने हैं थ्री, रिलेशन कितने हैं टू, तो हमारे पास कितना आएगा सेवन। और हम लोग ये भी जानते हैं, हम लोग ये भी जानते हैं कि भाई जो मोशन होती है वो ट्रांसलेशनल, ठीक है, रोटेशनल और वाइब्रेशनल होती है, और उन्हीं को करते हुए उनकी एनर्जी का वेस्ट भी होगा। और जो एनर्जी का वेस्ट होता है, यानी जो उनकी एनर्जी होती है, उसका फॉर्मूला होता है one by two F R T, इसका होता है one by two F R T, जहां पर एफ क्या है, Degree of Freedom, और वाइब्रेशन का मतलब क्या हो जाएगा, एफ आर टी, ये हो जाएगा हमारे पास। अब जरा देखिए भाई, एक बात समझने कोई करिएगा, ट्रांसलेशन मतलब चाहे कोई ट्राइएटॉमिक गैस हो, ऐसे भी जा सकती है, मोशन कर सकती है, आगे पीछे, ऊपर नीचे, इधर उधर, बोलो भाई हो सकता है कि नहीं? तो मतलब ट्रांसलेशन मोशन करते हुए उसकी Degree of Freedom थ्री होगी, तो आप समझ जाना one by two three R T मैंने कैसे लिखा है। अब बात करेंगे रोटेशनल। रोटेशनल के लिए आप ये बात तो समझ सकते हैं कि रोटेशन मोशन करते हुए दो तरह की तो मैंने आपको दिखा दी थी, अब मैं तीसरी तरह की दिखाना चाहूंगा आप लोगों को। एक मिनट का समय दीजिएगा मुझे, ठीक है मेरे बच्चों। सपोज करिएगा, सपोज करिएगा कि ये जो आपके पास फोन है, ये वाला फोन है, ठीक है, इस फोन में यहां पर एक एटम है और इधर कोने पे एक एटम है और एक इसका कवर है।
एक इसका कवर है वो ऐसे बेंट फॉर्म में दिख रहा है, यानी जो बेंट स्ट्रक्चर होगा इनका, देखो जो इनका बेंट स्ट्रक्चर होगा सल्फर डाइऑक्साइड वाटर का, वो ऐसे दिख रहा होगा कि नहीं दिख रहा होगा? यस और नो? आपको सर बिल्कुल ऐसे दिख रहा है। तो जरा देखो रोटेशन करते हुए अगर मैं इस एक्सिस के अलोंग कराऊं ऐसे, तो पोजीशन चेंज हो रही है देखो एटम की, हाँ या ना? आपको सर ऐसे करते हुए तो पोजीशन चेंज हो रही है। अच्छा, अगर मैं ऐसे घुमाऊं तो, मतलब ऐसे घुमाने का मतलब है, अरे भाई रुक जा, ऐसे घुमाने का मतलब है, देखिए ऐसे घुमाने का मतलब क्या हो गया, ऐसे घुमा रहा हूं। अगर मैं ऐसे भी घुमाऊंगा तो भी इसकी पोजीशन चेंज हो रही है कि नहीं हो रही, दोनों एटम की इधर इधर। आप कहोगे सर इसकी पोजीशन चेंज हो रही है, ठीक है। अगर मैं ऐसे घुमाता हूं इस एक्सिस के अलोंग तो भी पोजीशन चेंज हो रही है, राइट और रॉन्ग। और जिस एक्सिस के अलोंग ये है ऑलरेडी, अगर मैं उसके अलोंग ही घुमाऊं ऐसे करके तो भी पोजीशन चेंज हो रही है। प्लीज समझिएगा, फिर से वापस दोबारा समझिएगा। अगर मेरे पास ये बैंड स्ट्रक्चर है, मतलब नॉन लीनियर गैस है ट्राई एटॉमिक, अगर मैं इस एक्सिस के अलोंग घुमाऊं, देखो ऐसे पोजीशन चेंज हो रही है। अगर मैं इसको ऐसे घुमाऊं तो आप देखो पोजीशन चेंज हो रही है, है ना, ऐसे भी दिखाई। हाँ, अगर मैं इसको इसी के एक्सिस के घुमाऊं ऐसे, अब मैंने आगे को नहीं घुमाया, इधर नहीं घुमाया, मैं इसको ऐसे घुमा रहा हूं इसी के अलोंग, इसी के अलोंग, तो आप कहोगे सर ये हर एक्सिस के अलोंग इस बार मोशन कर रहा है और इसकी पोजीशन में चेंज आ रहा है, तो इस बार रोटेशनल वाली Degree of Freedom भी थ्री होगी। तो यहां पर आप क्या लिख दोगे, वन बाय टू इंटू में थ्री आर टी, ऐसे लिख दोगे। टोटल मेरे पास सेवन थी, थ्री यहां जो यूज हुई, थ्री यहां यूज हुई, अब मेरे पास क्या बचेगी बेटा जी, वन। तो इसको हम क्या मानेंगे, वन इंटू में आर टी। और जब आप इन सब एनर्जी को जोड़ लेंगे तो इनका एडिशन जो होता है वो इंटरनल एनर्जी के बराबर आता है, क्योंकि मैंने आपको बताया था summation of all energies present in a system is known as internal energy. तो इंटरनल एनर्जी का फॉर्मूला यानी इंटरनल एनर्जी जो होगी वो बराबर किसके आएगी भाई, वो आएगी हमारे पास थ्री थ्री सिक्स और सेवन और टू नाइन नाइन आएगा, है ना, थ्री थ्री सिक्स और सेवन, हाँ एट आएगा बेटा जी, थ्री और थ्री सिक्स और टू एट, हाँ एट आर टी बाई टू आएगा, right. Eight R T by two का मतलब कितना हो गया भाई, फोर आर टी, कितना आ गया, फोर आर टी आ गया बेटा। जब इसको मैं डिफरेंशिएट करूंगा with respect to time तो टेम्परेचर, तो वो d U by D T किसके बराबर आएगा, फोर आर के बराबर, और ये वैल्यू किसके बराबर आएगी बेटा जी, ये आ जाएगी सीवी के बराबर। तो आप लोग ये बात समझ जाओगे कि हमने सीवी की वैल्यू तो निकाल ली है नॉन लीनियर गैस के लिए लो टेम्परेचर पे, ठीक है, लो टेम्परेचर पे। देखिए भाई यहां के बाद For non linear triatomic gas, for example H2O vapour और सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है, नॉन लीनियर गैस, और वो भी कब, लो टेम्परेचर की बात कर रहा हूं बेटा जी मैं। आप लोग जानते हो कि जो मैंने अभी कैलकुलेट करा है वो क्या है कि सीवी की वैल्यू आपने फोर आर कैलकुलेट करी है, ठीक है, और अगर मुझे सीपी निकालना हो तो सीपी बराबर किसके होता है, अकॉर्डिंग टू Mayer's Relation. वापस प्रैक्टिस करवा रहा हूं बेटा जी मैं, आप लोग ये समझ लो कि ये कॉन्सेप्ट आपका ना हंड्रेड परसेंट करेक्ट हो गया। हो सकता है कि आप आगे जाके इसको फिजिक्स के thermodynamics में पढ़ो, लेकिन हमने केमिस्ट्री में इसको डिटेल में कर लिया, ठीक है। तो जरा देखिए, according to Mayer relation Cp minus Cv बराबर आर और सीपी बराबर हो जाएगा सीवी प्लस आर। सीवी की वैल्यू क्या हो जाएगी, फोर आर प्लस आर, यानी फाइव आर के बराबर, फाइव आर के बराबर, ठीक है। तो हमारे पास सीपी की वैल्यू आ गई है। अगर हमें Mayer's Relation को Poisson's Constant निकालना हो तो हम क्या लिखेंगे भाई, Poisson's Constant गामा की वैल्यू होती है सीपी बाय सीवी, यानी five R by four R, answer आएगा फाइव बाय फोर आर, हाँ या ना। इस तरीके से आप फाइव बाय फोर वाली वैल्यू को निकाल लोगे। क्लियर है जी। आगे देखो बेटा, आगे देखिए, अब हम बात करेंगे किसकी भाई, हाई टेम्परेचर वाली। अब हम बात करेंगे हाई टेम्परेचर वाली। आ, हाँ ये हाँ हमने निकाली थी, ठीक है। अब हम ट्राई एटॉमिक गैस को जो है हाई टेम्परेचर पे लेके जाएंगे, तो हम कहेंगे भाई for triatomic gas at high temperature, वो भी कैसी गैस, नॉन लीनियर होनी चाहिए बेटा जी वो। तो आप लोगों को मैंने बताया था टोटल Degree of Freedom कैसे कैलकुलेट करोगे। टोटल Degree of Freedom का फॉर्मूला हो जाएगा थ्री एन, यानी थ्री इंटू में थ्री, ऐसे निकाल लोगे। हम लोग ये जानते हैं कि वो तीन तरह की मोशन करेगी, ट्रांसलेशनल, ट्रांसलेशनल, ठीक है, रोटेशनल और वाइब्रेशनल। देखिए आपको मैंने एक बात बताई थी, अगर आप लोगों को याद हो तो, क्या है भाई बोलो, क्या बोली थी मैंने आप लोगों को? आपको मैंने बताया था बेटा कि भाई अगर मैं इसकी जो टोटल डिग्री है, सॉरी एनर्जी है, वो F R T one by two F R T होता है। इसका क्या होगा बेटा जी, one by two F R T, और इसका जो होगा वो क्या होगा, एफ आर टी के बराबर हो गया। ठीक है, ट्रांसलेशन तो हमेशा तीन होगी और रोटेशन भी इस बार तीन होगी क्योंकि नॉन लीनियर गैस है। वाइब्रेशन में चेंज आएगा, बस वाइब्रेशन नहीं बढ़ते हैं हाई टेम्परेचर पे जाने के बाद। तो आप क्या कहोगे भाई, वन बाई टू इंटू में थ्री आर टी प्लस के, मतलब वन बाई टू इंटू में थ्री आर टी और यहां पर आएगा थ्री आर टी। जब आप इसको सॉल्व करोगे ना, तो इसको सॉल्व करने के बाद आपके पास जो सीवी की वैल्यू आएगी, सीवी की वैल्यू, या मान लीजिए यू की जो वैल्यू आएगी, यू की वैल्यू आएगी थ्री थ्री सिक्स और six nine twelve, twelve R T by two यानी सिक्स आर टी आएगा बेटा। और आप लोग क्या काम करोगे, इसको डिफ्रेंशिएट कर दोगे विद रिस्पेक्ट टू टी के, तो आपके पास D U by D T की जो वैल्यू आएगी वो आएगी सिक्स आर के बराबर। किसके बराबर आएगी, सिक्स आर के बराबर। और यहां पर ये वैल्यू हो जाएगी सीवी के बराबर। और जैसे आपने सीवी की वैल्यू निकाल ली, जैसे आपने सीवी की वैल्यू निकाल ली, अगला टास्क क्या होगा हमारा, अगला टास्क होगा सर हाई टेम्परेचर पे निकालना। चलो मैं यहीं निकाल देता हूं हाई टेम्परेचर पे भी, ठीक है, ज्यादा स्लाइड नहीं भरेंगे अपन लोग। इधर देखो, देखो अगर मैं कहता हूं for triatomic non linear gas, non linear gas, वो भी कब, at high temperature, high temperature. तो क्या होगा भाई वहां पे, आप कहोगे सर अभी आपने सीवी की वैल्यू निकाली है सिक्स आर के बराबर, है ना, सिक्स आर के बराबर। और यदि आप सीपी की वैल्यू निकालना चाहते हो तो ये रिलेशन लगाना, सीपी की वैल्यू जो आएगी वो सेवन are होगी और गामा की जो वैल्यू होगी वो सीपी बाय सीवी की वैल्यू होगी, यानी सेवन बाय सिक्स। इस तरीके से आप निकाल लोगे, ठीक है। तो ये one point six and so on something आता रहेगा, है ना, इतना ही आएगा नहीं, वन पॉइंट वन सिक्स इतना आएगा बेटा। तो इसको आप ऐसे करना है आप लोगों को। तो इस तरह से आप Degree of Freedom कैलकुलेट कर लोगे सभी के लिए। अब मैं आप लोगों को एक कहानी बताता हूं। ये जितना भी पढ़ाया है मैंने, ये आपके डाउट खत्म करने के लिए पढ़ाया है, आपकी टेंशन खत्म करने के लिए पढ़ाया बेटा जी मैंने ये। जब आईआईटी का क्वेश्चन आएगा, चाहे वो जेईई मेंस का हो, एडवांस का हो, नीट का हो, उसमें ज्यादातर मोनो एटॉमिक और डाई एटॉमिक, बस इन्हीं की बात होगी। ट्राई एटॉमिक के लिए वो जाएंगे नहीं, और बड़ा सिंपल होता है। ट्राई एटॉम इनके लिए तो मैंने आपको बहुत आसानी से बता दिया कि Cp की वैल्यू क्या होती है, Cv की वैल्यू क्या होती है, वो सब मैंने आपको बता दी, उसमें तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं आनी चाहिए बेटा, ठीक है। तो ये आप लोगों को मैंने क्लियर कर दिया है। देखो अब आपको समझ में आ जाएगा कि मोनो एटॉमिक की ट्रांसलेशन मोशन करते हुए Degree of Freedom 3 कैसे आई है ना। उसमें रोटेशन नहीं होती तो जीरो, उसमें वाइब्रेशन नहीं होती तो जीरो, और टोटल कितनी हो गई 3। फिर यहां पर डायएटॉमिक के लिए थ्री एन वाला फॉर्मूला लगाएंगे हाई टेम्परेचर पे, तो हमारे पास कितना आ गया था बेटा 6, हाँ है ना, थ्री एन, जिसमें ट्रांसलेशन कितनी हो जाएंगी 3, रोटेशन कितनी होती थी 2, वाइब्रेशन कितनी हो जाती थी 1, वो भी हाई टेम्परेचर पे, लो पे वो भी नहीं होगी, ठीक है। ट्राइएटॉमिक, लीनियर, ये सब मैंने आपको डिटेल में करवा दिया बेटा, सब कुछ। तो I hope आप बड़ी आसानी के साथ ये सारे के सारे Degree of Freedom समझ गए होंगे, सीपीसीवी का रिलेशन समझ गए होंगे, ठीक है। ये सारे के सारे आपको करने अपने आप। अब कहानी आती है जी Isothermal Process के बारे में। अब कहानी स्टार्ट होगी Isothermal Process के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पहले तो हम बात समझेंगे Isothermal Process के लिए हमें क्या-क्या बातों का ध्यान रखना है और कैसे-कैसे न्यूमेरिकल सॉल्व करने हैं। प्लीज अब मैं आपको एक कहानी बताना चाहता हूं। आइसोथर्मल और वो भी रिवर्सिबल है, आइसोथर्मल वो भी रिवर्सिबल है। और यहां पर मैं बता दूं फॉर Ideal Gas, कि हम Ideal Gas के लिए बात करेंगे, फॉर Ideal Gas. अब जरा देखिए बेटा, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, यहां पर डेफिनेशन क्या बनेगी, the process in which, in which temperature remains constant is known as isothermal process, is known as isothermal process. इतनी बात आपको याद रखनी है भाई, ठीक है। आगे देखिए, अब मैं आपको एक कहानी बताना चाहता हूं बेटा जी इन Isothermal Process के बारे में, ठीक है। तो देखो बेटा, आप लोगों को मैंने सिंपल सी बात है, चार चीजें कोई भी न्यूमेरिकल में दे रखी होगी जो आपको कैलकुलेट करनी पड़ सकती है। एक तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी पूछ सकता है, वो कितनी होगी, वो आपके लिए मतलब डीयू कह लीजिए या डेल्टा यू पूछ सकता है कितनी होगी चेंज इन इंटरनल एनर्जी, या डेल्टा एच पूछ सकता है चेंज इन एंथैल्पी, या बेटा जी वर्क डन पूछ सकता है, और या फिर वो हीट पूछ सकता है चेंज इन हीट। यही वो पूछेगा, इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकता वो। अब हमें क्या काम करना है, इनके लिए अलग अलग चीजों पर ध्यान देना है। आप लोगों को मैंने एक रिलेशन लिखवाया था, अगर आपको याद हो, जब मैं आपको हीट कैपेसिटी पढ़ा रहा था एट कांस्टेंट वॉल्यूम और एट कांस्टेंट प्रेशर, वहां पर मैंने बताया था अगर मैं इंटरनल एनर्जी और एंथैल्पी की बात करूं तो we know that we know that dU जो बराबर होती है वो सीवीडीटी के बराबर होती है, यानी चेंज इन टेम्परेचर। अगर ये प्रोसेस आइसोथर्मल है, आप अपना माइंड लगाइए, अगर ये प्रोसेस आइसोथर्मल है तो आपको ये बात समझ में आ जाएगी कि टेम्परेचर क्या है जी, कांस्टेंट है, और टेम्परेचर अगर कांस्टेंट हो तो चेंज इन टेम्परेचर कितना आ जाएगा, जीरो के बराबर। अगर ये वाली वैल्यू जीरो के बराबर आ गई तो इंटरनल एनर्जी का जो चेंज होगा वो किसके बराबर आएगा, जीरो के बराबर। तो ध्यान रखना है Isothermal प्रोसेस के लिए वो कैसा भी न्यूमेरिकल दे दे, कुछ भी वैल्यू दे दे, आपको क्या करना है, इंटरनल एनर्जी जीरो लिखनी है बस। वो आपको कंफ्यूज करने के लिए ऐसी ऐसी वैल्यू देगा, आपका मन करेगा कि यार इससे कोई तो न्यूमेरिकल सोल्व होता होगा, लेकिन आपको क्या माइंड में रखना है कि सर वहां पर इंटरनल एनर्जी जीरो होती है, चाहे वो कोई भी वैल्यू दे, हमें चुपचाप जीरो समझना है, राइट। एक दूसरा रिलेशन भी है जो आप लोग जानते हैं, वो क्या था भाई, we know that, इधर मैं बता देता हूं, अगर मैं एंथैल्पी के पॉइंट ऑफ व्यू से बोलूं, जब मैंने heat capacity at constant pressure में आपको पढ़ा रहा था तो मैंने लिखवाया था कि डीएच एंथैल्पी चेंज बराबर होता है सीपीडीटी के बराबर, और सेम वही कंडीशन है, जब Isothermal प्रोसेस होगा टेम्परेचर क्या होगा, कांस्टेंट, चेंज इन टेम्परेचर कितना होगा, जीरो, तो डीटी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो, और डीएच भी क्या होगा बेटा जी, जीरो। और ये मैं अभी की बात नहीं कर रहा हूं, अगर आपके पास किसी न्यूमेरिकल में Ideal Gas लिखा हुआ है, Isothermal प्रोसेस लिखा हुआ है, तो ये बात ऑलवेज जीरो होती है, आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, चुपचाप आंसर वहां पर जीरो लिख देना बस, ठीक है, चुपचाप आंसर जीरो रख देना है। अब बात करेंगे वर्क डन की और हीट की, ठीक है, वर्क डन और हीट की बात करेंगे बेटा जी हम, समझिएगा। सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं भाई, reversible reversible isothermal expansion expansion of ideal gas, ये हम पढ़ रहे हैं भाई। इसका मतलब क्या होता होगा कि आपके पास एक सिलेंडर है, मान लीजिएगा गैस का एक सिलेंडर है बेटा, और उस सिलेंडर के अंदर गैस भरी हुई होगी। तो एक बार इसके मूवेबल पिस्टन यहां पर होगी, जब इसकी वॉल्यूम क्या रही होगी V1, और जैसे ही आप इसको एक्सपेंशन का मतलब होता है कि गैस एक्सपेंड करे, गैस दूर जाए, तो आप उसके लिए क्या करोगे, इसको हीट दोगे। और जब इसको हीट दोगे तो आप जानते हो कि इसके अंदर जो गैस उपस्थित होंगी उनमें कोलिजन ज्यादा होंगे, स्ट्रोंग होंगे, इनकी काइनेटिक एनर्जी वगैरह सब बढ़ जाएगी, जो ज्यादा प्रेशर लगाएगी यहां पर। और क्योंकि ये पिस्टन फिर ऊपर उठकर जाएगी तो एक कंडीशन ऐसी हो जाएगी कि भाई अब ये V2 volume की स्थिति में जा चुकी है V2, ठीक है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, लेकिन इसकी स्थिति V1 से अगर ये V2 जा रही है, वॉल्यूम अगर बढ़ रही है गैस की, तो गैस की वॉल्यूम को बढ़ने को क्या कहते हैं, एक्सपेंशन, राइट। चलिए अब जरा देखिए, आप लोगों को मैं बताना चाहता हूं, इसके अंदर Ideal Gas है और इसमें वॉल्यूम चेंज हो रहा है और भाई रिवर्सिबल प्रोसेस है। तो अगर मुझे वर्क डन निकालना हो तो we know that, हम लोग जानते हैं अगर एक्सपेंशन होता है, हीट हम देते हैं तो पॉजिटिव, वर्क अगर हो रहा होता है आप उसके अपने आप के द्वारा, तो वर्क डन को कैसे लेंगे, नेगेटिव लेंगे या पॉजिटिव लेंगे? आप सोचिए भाई, अगर हम हीट दे रहे होंगे तो पिस्टन तो अपने आप ऊपर जा रही है, वर्क डन तो अपने आप हो रहा है सिस्टम के द्वारा, तो हम यहां पर लिखेंगे W जो होगा वो माइनस के P external, sorry P, P external into में डीवी के बराबर होता है। ये आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा। और आप लोग ये भी जानते होंगे, जब आपको मैं रिवर्सिबल प्रोसेस, रिवर्सिबल प्रोसेस और इरिवर्सिबल प्रोसेस पढ़ा रहा था, तो मैंने रिवर्सिबल के केस में लिखवाया था कि एक्सटर्नल प्रेशर जो होता है वो इंटरनल प्रेशर के बराबर होता है रिवर्सिबल के केस में, ठीक है। अब इंटरनल प्रेशर का मतलब क्या हुआ कि भाई अंदर तो प्रेशर गैस का ही होगा, तो प्रेशर ऑफ गैस होगा भाई, राइट और रॉन्ग। तो आप यहां पर लिख दोगे W equals to minus के प्रेशर ऑफ गैस इंटू में डीवी। अब एक बात बताओ, अगर ये Ideal Gas है और टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो हम ये बात भी जानते हैं बेटा जी, we know that, we already know that, क्या PV equals to nRT होता है कि नहीं होता? आपको सर होता है। अच्छा, अगर क्या यहां पर मैं कह सकता हूं कि P जो है वो nRT बाई V के बराबर होगा कि नहीं होगा? आपको सर बिल्कुल होगा। तो जरा देखिए यहां पर मैं क्या काम करूंगा कि भाई P की जगह पर मुझे रखना है nRT बाई V, तो W किसके बराबर हो जाएगा बेटा जी, माइनस के nRT बाई V into में dV। यहां तक आप लिखने के बाद आपको मैंने एक बात सिखाई हुई है, अगर आपको याद होगा, रिवर्सिबल प्रोसेस में जब ये वॉल्यूम छोटे छोटे स्टेप में करते हुए V2 तक पहुँची होगी तो आप इन छोटे छोटे स्टेप में एडिशन करोगे, समेशन करोगे या इंटीग्रेशन करोगे। आप कहोगे सर आपने बताया था कि जब कभी भी रिवर्सिबल की कंडीशन में आपको आ, कोई डेरिवेशन करना हो तो वहाँ पर इंटीग्रेशन करना है, तो आप सिंपल इंटीग्रेशन करिए, और जब आप इंटीग्रेशन करोगे तो आप देखोगे कि वॉल्यूम V1 से V2 तक बढ़ा। ठीक है भाई, अब जरा देखिए बेटा, यहाँ तक कहानी चेंज है। W बराबर, W बराबर हमारे पास N अमाउंट ऑफ गैस, इस सिलेंडर के अंदर जो गैस है वो निकलकर कहीं बाहर नहीं गई और हमने कोई एक्स्ट्रा नहीं भरी, तो नंबर ऑफ मोल्स हमारे पास क्या हो जाएँगे, कांस्टेंट। आर क्या है, यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, टेम्परेचर भी कांस्टेंट है क्योंकि Isothermal process है, तो ये माइनस के एन आर टी आ जाएगा बाहर और ये हो जाएगा डीवी बाय we, और वॉल्यूम होगा V1 से लेकर V2 तक। बेटा आप जब डिफरेंशिएट करोगे तो वन बाय एक्स का जब डिफरेंशिएशन करते थे, आपको याद होगा मैथ्स का फॉर्मूला वन बाय एक्स, तो ये नेचुरल लॉग ऑफ एक्स होता था, होता था कि नहीं? यहाँ पर भी वही होगा, यहाँ पर W का फॉर्मूला आएगा माइनस के N R T natural log V, जिसकी लिमिट होगी V1 से लेकर V2 तक। ठीक है, अब जब आप इसकी लिमिट रखोगे, जब आप इसकी लिमिट रखोगे तो यहाँ पर आप क्या करोगे, W equals to minus के N R T natural log V2 minus natural log V1 के बराबर, और यहाँ से आप सॉल्व करोगे बेटा तो हमारे पास W बराबर आएगा माइनस के N R T natural log V2 by V1। आ गया जी V2 by V1। आप लोग ये भी जानते होंगे कि नेचुरल लॉग ऑफ x को अगर मुझे लॉग में कन्वर्ट करना हो, क्योंकि लॉग की वैल्यू बहुत सारे बच्चों को याद रहती है, लॉग टू, लॉग थ्री, लॉग फाइव सबकी वैल्यू निकाल लेते हैं। तो भाई लॉग में अगर लिखना हो तो आप लोग ये भी जानते होंगे मेरे बच्चों कि नेचुरल लॉग ऑफ x बराबर होता है 2.303 लॉग ऑफ x। इसका मतलब क्या है कि आप अगर नेचुरल लॉग को लॉग में कन्वर्ट करना चाहते हो तो आपको मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी 2.303 से। तो यहाँ पर आपके पास W का फॉर्मूला क्या आएगा, आप कहोगे सर वर्क डन बराबर हो जाएगा माइनस के 2.303 nRT log V2 by V1। तो यहाँ से आपने क्या कर लिया बेटा जी, वर्क डन का फॉर्मूला कैलकुलेट कर लिया। ठीक है, अब क्या होता है, किसी न्यूमेरिकल में अगर वॉल्यूम ना दे रखी हो, किसी न्यूमेरिकल में अगर दो वॉल्यूम ना दे रखी हो तो उसके लिए आप क्या करेंगे, तो प्लीज समझिएगा। पहली कंडीशन ये है, जो ये फॉर्मूला करने के बाद जो इस पर एक तो डायरेक्ट इस पर न्यूमेरिकल आएँगे, दूसरा इससे भी डिफरेंस आ सकते हैं। क्या है जरा देखिए, मैंने बोला कि if two different volumes is not given, is not given, is not given in the numerical, but but two but two different pressure will be given. अगर किसी न्यूमेरिकल के अंदर दो वॉल्यूम ना देकर वो दो प्रेशर दे दे, अलग अलग P1 और P2 की वैल्यू दे दे, तो आप क्या करेंगे जरा देखिए। आप लोगों को मैंने एक बात बताई है, अगर आप लोगों को याद हो तो, Isothermal process के लिए बॉयल्स का लॉ लगता था। बॉयल्स का लॉ क्या था बेटा जी, याद करो, at constant temperature for a certain amount of gas volume is inversely proportional to pressure, याद है? वहां पर भी हम प्रेशर क्या रखते थे, कांस्टेंट, और वहां पर जो बनाने वाले ग्राफ थे उनको हम क्या बोलते थे, आइसोथर्म, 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 याद है कुछ? उसी से रिलेट करना है। तो हम यह बात जानते हैं, we know that, we know that at constant temperature, अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो क्या P1 V1 बराबर P2 V2 होगा, और क्या P1 by P2 जो है वो V2 by V1 के बराबर आ जाएगा? अगर आप इसको सॉल्व करेंगे, आपको सर बिल्कुल सॉल्व कर लो ऐसे, तो आपको क्या करना है कि जहां पर V2 by V1 दे रखा है, जहां पर V2 by V1 दे रखा है, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, वहां पर फॉर्मूला चेंज हो जाएगा, W इक्वल्स टू, इधर से देखो ध्यान से, क्या आएगा, W इक्वल्स टू माइनस के 2.303, ठीक है भाई, NRT log, और यहां पर क्या आएगा भाई, P1 by P2। तो आपके पास एक और फॉर्मूला आ चुका है और ये फॉर्मूला आपको दिख रहा होगा, ये फॉर्मूला आ गया एक्सपेंशन के केस में। अब जरा देखो बेटा, अगर मैं यहां पर वर्क डन कैलकुलेट कर सकता हूं और मुझे हीट कैलकुलेट करनी हो, हीट dQ की वैल्यू कैलकुलेट करनी हो, ठीक है भाई, तो मैं यहां पर लिखूंगा कैलकुलेशन ऑफ हीट। अब तीसरा कैलकुलेशन, कैलकुलेशन ऑफ हीट किसके बराबर होगी बेटा? आप लोग जानते होंगे dQ बराबर होता था du माइनस के W के बराबर। और अभी थोड़ी देर पहले ही हमने पढ़ा है कि Isothermal process के लिए, ये जस्ट एक मिनट पहले ही पढ़ा है बेटा, कि Isothermal process के लिए du की वैल्यू क्या होती है, जीरो, है ना। अगर ये वैल्यू जीरो होगी बेटा तो हम यहां पर क्या मान लेंगे भाई, हम ये यहां पर क्या मान लेंगे कि सर ये वाला जो टर्म है ना, ये वाला टर्म तो जीरो के बराबर हो गया, तो क्या dQ बराबर माइनस के W के बराबर हो गई, यानी बराबर माइनस, अब आप W की वैल्यू रखोगे माइनस के 2.303 nRT log V2 by V1, minus minus क्या हो जाएगा, प्लस, है ना। तो यहां पर हीट का वैल्यू क्या आ जाएगा भाई, बराबर हो जाएगा 2.303 nRT log V2 by V1। आप लोग ये भी ध्यान रखना, अगर यहां पर दो वॉल्यूम ना देकर दो प्रेशर देंगे तो आपको यही V2 by V1 की जगह पर P1 by P2 रखना है और आपका आंसर आ जाएगा।
ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान रखनी पड़ेगी बेटा। क्लियर है जी? अब जरा देखो, जैसे हमने आइसोथर्मल एक्सपेंशन करा, ऐसे ही अगर मैं मान लो आइसोथर्मल कंप्रेशन करता हूं, क्या कर रहा हूं मैं? आइसोथर्मल कंप्रेशन, तो मैं कहूंगा भाई isothermal compression of ideal gas, ये मैं आपको बोल देता हूं, किसी न्यूमेरिकल में ये लिखा आ गया तो आप लोग ये बात तो समझ ही जाओगे मेरे बच्चों कि आइसोथर्मल कंप्रेशन का मतलब होगा कि आपके पास एक सिलेंडर है, ठीक है, इस पर ये मूवेबल पिस्टन लगी होगी और इस मूवेबल पिस्टन को जब आप नीचे लेकर आए होंगे तो मान लीजिएगा ये स्थिति होगी इसकी, ऊपर से कंप्रेस करते हुए दबाते हुए आप V1 ये थी और V2 ये थी, ऐसे लेकर आते हो। आप लोगों को बताया था कि जब आप किसी चीज को दबाओगे, उस पर कंप्रेस करोगे तो वर्क डन आप करोगे, है ना, और जब आप इस पर वर्क डन करोगे, work done on the system अगर होगा तो हीट यहां से क्या होगी? रिलीज। हीट क्या होगी? अपने आप से रिलीज। तो वर्क डन हो जाएगा पॉजिटिव, हीट हो जाएगा नेगेटिव। सेम टू सेम अगर आइसोथर्मल प्रोसेस लिखा होगा तो आप ये बात समझ जाना कि डेल्टा एच की वैल्यू जीरो के बराबर, डेल्टा यू की वैल्यू जीरो के बराबर, because we know that dH बराबर क्या होता है? सीपीडीटी, और डीसी, डीयू बराबर क्या होता है? सीवीडीटी। तो यहां से आप लोगों को यह बात पता लग जाएगी कि ये दोनों वैल्यू तो जीरो होने वाली है। जब आप इसका डेरिवेशन करोगे वर्क डन का, तो वहां पर हमने क्या लिया था? माइनस के पी एक्सटर्नल इंटू में डीवी। अब आप क्या लोगे पॉजिटिव में? W equals to P dV। फिर आप वैल्यू रखोगे, डेरिवेशन करोगे, सॉल्व करोगे, डिफरेंस पता क्या आएगा? ये जो वैल्यू आपके पास माइनस में आई है, इससे पहले वर्क डन की वैल्यू जो ये माइनस में और माइनस में आई है ये पॉजिटिव हो जाएगी, और हीट जो आपके पास पॉजिटिव आई है इसकी वैल्यू नेगेटिव हो जाएगी। तो आप ज्यादा सरदर्द ना करें वहां पर, चुपचाप बस ऐसे न्यूमेरिकल लिख लेना, मतलब formula W equals to minus की जगह पर प्लस, यानी 2.303 nRT log V2 by V1, या फिर बराबर होगा 2.303 nRT log P1 by P2। समझ गए होंगे। अगर किसी न्यूमेरिकल में दो वॉल्यूम ना देकर वो दो प्रेशर दे दे तो आपको ये करना पड़ेगा, ठीक है जी।
तो एक रिलेशन ये याद रखेंगे भाई। आगे देखो बेटा, अगर आपको हीट निकालनी पड़े, dQ या चेंज इन हीट, वो बराबर किसकी आएगी? माइनस के 2.303 nRT log V2 by V1 और बराबर माइनस के 2.303 nRT log P1 by P2, अगर दो प्रेशर दे रखे हों। बाकी आप समझदार हो, आपको क्या करना है, ठीक है जी। तो ये बेटा जी आप लोगों के Isothermal Process के सारे डेरिवेशन और सारे फॉर्मूले थे जो आपको निकालने हैं। इसके बाद बहुत सिंपल है, क्या करना है जरा देखिए। इसके बाद कुछ करना ही तो नहीं है, अब तो आप क्वेश्चन करिए बस। क्या दिया हुआ है यहां पर, 2013 आईआईटी में आया हुआ क्वेश्चन है भाई। A piston is filled with 0.04 mole of an ideal gas. देखो Ideal Gas का नाम आ गया लिखा हुआ है ना, ठीक है। एन की वैल्यू दे रखी है, एक्सपेंड कर रहा है और रिवर्सिबल का साइन है। फॉर्मूला समझ गए कौन सा लगेगा, 2.303 वाला। इसने बोला कि 50 ml मेरे पास वॉल्यूम थी और वो 375 ml हो गई एट कांस्टेंट टेम्परेचर। टेम्परेचर अगर कांस्टेंट है जो कि दे रखा है 37 डिग्री सेल्सियस, तो इसने बोला है as it does so it absorb 20 joule 208 joule of heat, the value of Q and W for the process will be. अब आप देखो बेटा, आप लोग जब इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करना शुरू कर दोगे, क्योंकि आपको बहुत सारी वैल्यू दे रखी है, आपके माइंड में तुरंत क्या आएगा, अरे वर्क डन और हीट ही तो कैलकुलेट करनी है। तुरंत आप फॉर्मूला लगाएंगे क्या कि एक्सपेंशन में W का फॉर्मूला होता है माइनस के 2.303 nRT log V2 by V1, यही याद आएगा। देखो N की वैल्यू दे रखी है 0.04, R की वैल्यू आप जानते हो कितनी होती है 8.314। याद करो जब हम गैसेस स्टेट पढ़ रहे थे और वहां पर सबसे पहली बार जब आपने ये यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट देखा था तो मैंने बोला था कि जब कभी भी कोई न्यूमेरिकल एसआई यूनिट में करना हो या जब आप thermodynamics में आर की वैल्यू रखोगे तो वो एनर्जी वाली रखनी है, 8.314 वाली। चलिए टेम्परेचर दे रखा है 37 डिग्री सेल्सियस, इसको केल्विन में कन्वर्ट कर लोगे और लोग दो वॉल्यूम दे रखी है अलग अलग 375 और 50, सोल्व करने के बाद आपके पास आंसर आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आपने अगर ये वैल्यू निकाल ली है तो बेटा जी हीट का फॉर्मूला क्या होगा, हीट का सर वो प्लस में हो जाएगा 2.303 nRT log V2 by V1, सारी वैल्यू आपको पता है, एन की वैल्यू, आर की वैल्यू, टी की वैल्यू, दोनों वॉल्यूम की वैल्यू, वो भी वैल्यू निकल जाएगी और आंसर मैच भी हो जाएगा। लेकिन ये टाइम कंज्यूमिंग है। यहां पर एक बात क्लियर दे रखी है कि एक्चुअल में ये न्यूमेरिकल इन फॉर्मूलों का नहीं है, ये कॉमन सेंस का है जिसमें पेन भी नहीं चलाना होता। इसमें दिया गया है कि इसने हीट एब्जॉर्ब करी 208 जूल। एक्सपेंशन में हीट जब हम सिस्टम को देते हैं, सिस्टम जब हीट लेता है तो हमसे ही लेगा, तो वहां पर चेंज इन हीट किसके बराबर हो जाएगा, 208 जूल के बराबर। किलो जूल है जूल, हाँ जूल के बराबर। जब वो एक्सपेंशन कर रहा होगा तो वर्क डन नेगेटिव होगा यार, सीधी सी बात है। हम लोग ये भी तो जानते हैं ना, we know that, we know that for isothermal process, अगर हमारे पास Isothermal Process है तो बेटा जी डीयू किसके बराबर होता है, जीरो के बराबर, ये तो याद होगा आप लोगों को। और फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics क्या है जरा देखिए, डीक्यू बराबर डीयू माइनस के डब्ल्यू है। ये वैल्यू अगर जीरो के बराबर हो जाती है तो क्या डीक्यू बराबर माइनस डब्ल्यू हो जाएगा या डब्ल्यू बराबर माइनस डीक्यू हो जाएगी? तो आप कहोगे सर डब्ल्यू बराबर जब माइनस डीक्यू होगा, डीक्यू की वैल्यू ऑलरेडी 208 प्लस में थी तो माइनस के 208 होगी कि नहीं होगी डब्ल्यू की? तो इसने पूछा है the value of Q and W respectively. अब इसने सारी वैल्यू देकर आपको कंफ्यूज करने के लिए सोचा है कि आप इस न्यूमेरिकल को लेके बैठे रहें, आधा घंटा सोचते रहें और भाई अपना टाइम वेस्ट करते रहें। लेकिन इसमें ये जितनी भी वैल्यू दे रखी है सिर्फ बेवकूफ बनाने के लिए दे रखी है आईआईटी के क्वेश्चन के अंदर। इसका आंसर होगा कि Q की वैल्यू जो है वो प्लस के 208 है और W की जो वैल्यू है माइनस के 208 है। चेक कर लो कहां पर प्लस माइनस दे रखा है। आप कहोगे सर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अमरेंद्र बाहुबली, इसी को हम टिक करके आगे बढ़ेंगे। ठीक है, यहां से आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करने हैं बेटा। चलिए अब जरा देखो भाई, यहां तक करने के बाद अब आप लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट न्यूमेरिकल, नेक्स्ट न्यूमेरिकल है भाई। यहां पर बोला गया है कि मेंस ऑनलाइन अप्रैल 2013 में यह क्वेश्चन आया हुआ है, आप लोगों को बताना है which of the following statement या relationship is not correct in the thermodynamics change. इसमें बताना है कि कौन सा इनकरेक्ट है, ठीक है भाई, इज नॉट करेक्ट। आप मुझे बताओ, क्या मैंने आपको चिल्ला चिल्ला कर बार बार बताया है कि डेल्टा यू जीरो होती है आइसोथर्मल के लिए? बोलो यार। आप कहोगे सर बिल्कुल आपने बताया है तो इसको हम करेक्ट कह देंगे। ठीक है, W equals to minus के NRT log V2 by V1 isothermal expansion है। W equals to NRT log V2 by V1 isothermal reversible expansion है। अब देखो आंसर इसमें से कोई एक गलत हो सकता है, कोई सही हो सकता है, ठीक है। और इस क्वेश्चन का जो आंसर, उधर इस क्वेश्चन का जो नाम है वो मैं लिख देता हूं बाहुबली। बाहुबली क्वेश्चन का आंसर विद टाइम मुझे आपके कमेंट बॉक्स में चाहिए। अब यहां से टफ नहीं है कि thermodynamics, समझ जाना मेरी बात, जितना था वो पहले ही था। अब मुझे बताइए क्या आप लोगों को ये बात समझ में आ गई? चार ऑप्शन देखकर आपको करेक्ट आंसर देखना है भाई।
आगे बढ़ते हैं। 2004 में आया हुआ क्वेश्चन है आईआईटी के अंदर। इसने बोला है टू मोल्स, एन की वैल्यू टू दे रखी है, Ideal gas is expanded isothermally. World word क्या दे रखा है? आइसोथर्मली एंड रिवर्सिबली। एक लीटर टेन किलो, टेन लीटर है बेटा जी, टू टेन लीटर, टेन के का मतलब होता है टेन किलो लीटर, सॉरी हाँ, टेन किलो लीटर एट 300 केल्विन। आप लोगों को न्यूमेरिकल देखते ही ऐसा लगेगा सर ये तो बड़ी सी वैल्यू दे रखी है, कौन से फॉर्मूला में पुट करें जो करेक्ट आंसर लेके आए। अरे नालायको गधो, एंथैल्पी पूछा है यहां पर। एंथैल्पी क्या होती है? एंथैल्पी चेंज डेल्टा एच होता है, ये पूछा है उसने। आप लोग ये बात जानते हो कि डीएच बराबर किसके होता है? सीपीडीटी के बराबर होता है कि नहीं? और जब उसने ये बात कह दी है न्यूमेरिकल में कि Isothermal process है, तो टी क्या हो जाएगा? कांस्टेंट। टी क्या हो जाएगा? कांस्टेंट। चेंज इन टेम्परेचर कितना हो जाएगा? जीरो। ठीक है। अब इसका, इस क्वेश्चन का जो नाम है वो मैंने लिख दिया देवसेना। इसमें सॉल्व नहीं करना कुछ भी, मैं ऐसे झूठ नहीं बोल रहा था कि देखो एक मिनट में क्वेश्चन हो जाएंगे। वो बेसिकली आपने अगर आज से पहले वाले दो चैप्टर यानी दो लेक्चर अच्छे से देखे होंगे, आज का भी स्टार्टिंग में अच्छे से देखा होगा, तो अब आगे न्यूमेरिकल ऐसे हवा में होने वाले हैं, क्योंकि आप लोगों को अंदर से बात पता लग गई है कि भाई अगर मैं डीटी की वैल्यू जीरो रखूंगा तो डीएच की वैल्यू जीरो आएगी। आप देख लो ए बी सी डी में क्या आंसर आने वाला है, मैं तो आपको बताऊंगा नहीं, ठीक है। चलिए अब नया क्वेश्चन आ गया भाई, क्या बोला है? Five mole of an ideal gas is expanded isothermally. देखो फाइव मोल दे रखे एन की वैल्यू, आइसोथर्मली दे रखा है लिखा हुआ, और वो भी Ideal Gas है, और एक्सपेंड का मतलब है पिस्टन ऊपर जा रही है, वर्क डन सिस्टम कर रहा है, वर्क नेगेटिव आना चाहिए, हीट पॉजिटिव आनी चाहिए, ऐसे देखना है। वॉल्यूम दे रखी है फाइव डेसीमीटर क्यूब we one और फाइव मीटर क्यूब जो दे रखी है ये दे रखी है V two at three hundred kelvin. Which of the following is incorrect about the statement? देखो no heat is absorbed on rejection by the gas, heat तो ये एब्जॉर्ब करेगा। There is no change in internal energy. आप लोग जानते हैं कि जब Isothermal process है तो डीयू की वैल्यू तो जीरो ही होगी ना बेटा जी, हाँ या ना? आप लोग समझ जाना भाई, ये न्यूमेरिकल मैं नहीं करवाऊंगा, ये न्यूमेरिकल तुम खुद करके दिखाओ, अगर नहीं होंगे तब मैं करवाऊंगा भाई, ठीक है। और मैं कमेंट बॉक्स चेक जरूर करूंगा तुम्हारा। तो ये आपका हो जाएगा, इस क्वेश्चन का नाम हो जाएगा कटप्पा, कटप्पा, ठीक है। तो इस वाले क्वेश्चन को भी आप सॉल्व करेंगे फटाफट। आगे बढ़ते हैं भाई, ये क्वेश्चन है आपके सामने, इसने पूछा है one mole of an ideal gas. देखो एन की वैल्यू दे दी, टेम्परेचर की वैल्यू दे दी, आइसोथर्मली बोल दिया और पूछा क्या है इंटरनल एनर्जी। अरे इसमें कुछ सॉल्व करने की जरूरत नहीं है मेरे भाई, डेल्टा यू जीरो होती है, तुरंत टिक लगाना बी फॉर बंदर, बी फॉर नहीं बंदर नहीं बाहुबली, बेइज्जती हो गई, चलो कोई बात नहीं, ठीक है। The change in internal energy पूछा है, ये सारी वैल्यू बेवकूफ बनाने के लिए दे रखी होती है ताकि आप, जब आपको नॉलेज तो होती नहीं है, आप लोग गधों की तरह सॉल्व करने बैठ जाते हो, फिर सोचोगे जीरो कैसे आएगा, क्या आंसर होना चाहिए। तो आप भाई आपने अपने मन, मन में फीड कर लेना है कि डेल्टा एच और डेल्टा यू तो आइसोथर्मल के लिए जीरो होगा, वो न्यूमेरिकल में कुछ भी दे, कोई भी वैल्यू दे, कंफ्यूज करने के लिए कंफ्यूज नहीं होना है, वैल्यू जीरो ही लिखनी है बस। करेक्ट आंसर आएगा बाहुबली, ठीक है। चलिए आगे देखिए, five mole of an ideal gas expand isothermally and reversibly from an initial pressure. इस बार प्रेशर दे रखा है 100 एटीएम और फाइनल प्रेशर दे रखा है 1 एटीएम और 227 degree Celsius. The work done by the gas, इस बार वर्क डन है तो आपको निकालना पड़ेगा, ठीक है, वर्क डन। आप लोग ये बात जानते होंगे, जब आपको नेचुरल लॉग की वैल्यू दे ही रखी है तो चुपचाप यही लगा देना कि W का फॉर्मूला होता है क्या, माइनस के टू, ये तो होता है 2.303 वाला कब, जब लॉग लेते हैं, तो माइनस के N R T natural log V two by V one होता था, ठीक है भाई, जब नेचुरल लॉग लेते थे। लेकिन यहां पर दो वॉल्यूम नहीं दे रखी है, जब दो वॉल्यूम नहीं देगा तो दो प्रेशर दे रखे हैं, क्या क्या है भाई, P1 की वैल्यू दे रखी है कितनी, 100 एटीएम, और P2 की वैल्यू दे रखी है 1 एटीएम, और टेम्परेचर जो दे रखा है वो 27 डिग्री सेल्सियस यानी 300 केल्विन है। चुपचाप सॉल्व कर रहा। और मैं आपको एक बात बताऊं, आंसर आपको दे रखा है कैलोरी में, आंसर क्या दे रखा है आपको, कैलोरी में, तो ध्यान रखना है आपको, आर की जो वैल्यू यूज करेंगे आप लोग, आर बराबर होगा 2 कैलोरी पर केल्विन पर मोल, तो प्लीज आप आर की वैल्यू को 2 रखना है यहां पर, ठीक है। 8.314 तब रखते हैं जब वर्क डन जूल में कैलकुलेट करना हो, तो ये वैल्यू रखना, एन की वैल्यू दे रखी है 5, आर की वैल्यू आपने वहां दे दी मैंने, टी की वैल्यू 300 केल्विन है, natural log P1 by P2 करना है, क्या करना है वो तुम देखो, ठीक है, बहुत सिंपल है। और इस क्वेश्चन का नाम हो जाएगा, क्या होना चाहिए भाई बताइए, अवंती का इसका नाम रख देते हैं, अवंती का इसका नाम हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन भी आप करके दिखाएंगे मुझे।
चलिए भाई, यहां पर दिया गया है the work done in the isothermal reversible of argon at 27 degree Celsius at, ये 4 लीटर है बेटा जी, इसको क्या कर लोगे आप लोग, 4 लीटर, और ये हो जाएगा 16 litre, was equal to 4200 kelvin. What is the amount of argon subjected to फलाना ढिमकाना एंड सो ऑन, ग्राम में वैल्यू पूछिए, बस सिंपल है। क्या करोगे, W equals to minus के टू, नेचुरल लॉग की वैल्यू दे रखी है, छोड़ो फिर ऐसे डायरेक्ट कर लेते हैं, N R T natural log और V two by V one. देखो W की वैल्यू दे रखी है कितनी जी, 4200 केल्विन, तो 4200 बराबर N की वैल्यू हमें निकालनी है माइनस के N, और वर्क डन इसने करा है। ओहो, वर्क डन अगर ये करता ना तो बाबू जी वर्क डन को नेगेटिव लेने का, अगर ये एक्सपेंशन कर रहा है तो एक्सपेंशन में वर्क डन क्या हो जाएगा, माइनस के, माइनस के लेते हैं ना बेटा जी, क्योंकि एक्सपेंड हो रही है गैस, तो माइनस के ये कैलोरी लेनी है आपको। तो आप लिखोगे क्या, माइनस के 4200 बराबर एन, आर की वैल्यू 2 लेते हैं जब हम कैलोरी में रखते हैं, और टेम्परेचर की वैल्यू कितनी है 27 डिग्री सेल्सियस, और 27 डिग्री सेल्सियस को अगर मुझे केल्विन में करना पड़े तो 273 जोड़ना पड़ेगा, तो हो जाएगा 300 केल्विन। तो यहां पर 300 नेचुरल लॉग V2 की वैल्यू 16 लीटर, V1 की वैल्यू 4 लीटर, सॉल्व करोगे तो नेचुरल लॉग 4 आएगा, ये वैल्यू रख लोगे, सॉल्व करने पर n की वैल्यू आ जाएगी। उसके बाद आप लोग मोल कॉन्सेप्ट में हम, मोल का फॉर्मूला तो जानते ही होंगे, क्या वो given mass by atomic mass, given mass बराबर होगा मोल इंटू एटॉमिक मास। मोल आप यहां से निकाल लोगे गधो, मोल आप यहां से निकाल लोगे, और एटॉमिक मास दे रखा है यहां पर, वेट निकालना है, करेक्ट ऑप्शन को टिक करना है और आगे बढ़ जाना है। तो देखो जब न्यूमेरिकल का टाइम आया तो अब कितने आसान लग रहे हैं, लेकिन जब स्टार्टिंग में अंडरस्टैंडिंग रखने का, चीजों को निकालने का टाइम आया, तब थोड़ी दुविधा हो रही होगी, मैं मानता हूं, लेकिन मुझे पता है कि तुम एकदम जबरदस्त बच्चे हो, तुम हार मानोगे नहीं, thermodynamics से डरोगे नहीं, क्योंकि आज अगर तुमने thermodynamics के सामने गिव अप कर लिया तो जिंदगी भर thermodynamics तुम्हें रुलाएगी। और आज अगर किसी तरीके से हिम्मत बांध ली कि thermodynamics सर हम आपके सहारे हैं, आप पढ़ाते रहो, हमारा तो काम है देखना, समझ में आएगी, ठीक नहीं आएगी छोड़ देंगे जी, लेकिन बंधे रहो। जब आप लोग thermodynamics का लास्ट डे देखोगे तो तब तुम्हें फील होगा कि भाई साहब क्या चैप्टर था, दी बेस्ट चैप्टर था, मजा आ गया सर। अपना ध्यान रखें, पढ़ाई करते रहें, ऑल the best, जय हिंद।